आपका एक जो पॉलिटिकल स्टाइल है उस पर एक दबाव आ गया है। shivraj singh chouhan की लोग बात करते थे तो कहते थे कि भाई ये तो बड़ा परिवार वाला नेता है, मुख्यमंत्री क्रिसमस भी मना रहे हैं, मुख्यमंत्री के घर में इफ्तार पार्टी भी हो रही है। फिर आता है 2018 का साल, दो चैलेंजर आ जाते हैं, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ और असम में हिमंत बिस्व शर्मा, और मामा बुलडोजर वाले मामा हो जाते हैं।
कि पहले भी हमने किया है।
और उस जल्दबाजी में प्रधानमंत्री आवास भी उड़ा दिया गया एक।
इलीगल में कोर्ट का इंतजार क्यों करेंगे?
प्रधानमंत्री आवास इलीगल जमीन पे बना दिया। आप इकतीस साल के थे और माननीय विधायक हो गए थे बुधनी से, बत्तीस के थे तो माननीय सांसद हो गए थे। क्या आपके बेटे कार्तिकेय चौहान को ये मौका मिलेगा कभी भविष्य में? पांच सौ रुपए में सिलेंडर देने की बात कह रहे हैं कमलनाथ, क्या इस पे शिवराज जी कोई ऐलान करेंगे?
ये उनका चुनावी सोसा है,
वो कर्नाटक का उदाहरण दे रहे हैं। शिवराज जी के गृह मंत्री एक समानांतर सेंसर बोर्ड चलाते हैं, कोई ऐड आए, कोई फिल्म आए, कोई गाना आए, Narottam मिश्र का बयान आता है।
न वो जवाब देने में सक्षम है,
उन्होंने कहा कि वो हिंदू धर्म की आस्था की रक्षा के लिए यहाँ बैठे हैं।
जो उनकी ड्यूटी पूरी कर रहे हैं।
ये ड्यूटी आपके द्वारा असाइन की गई है। उमा भारती देश की सांसद रही, देश की मंत्री रही, हाथ में पत्थर लेके शराब की दुकान का शीशा फोड़ रही हैं।
उन, उनका अपना मकसद और उद्देश्य नशा मुक्ति को लेके है।
ये जवाब सुन के जितने आपके प्रदेश के भारतीय जनता युवा मोर्चा के कार्यकर्ता हैं वो बहुत खुश हो जाएंगे। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग 2019, 20, 21, 22 स्वयं सिद्ध सक्षम सरकार हर साल नियमबद्ध तरीके से ये पीसीएस के इम्तिहान, एमपीएससी के इम्तिहान क्यों नहीं करवा पा रही है?
परीक्षाएं अब निरंतर हो रही है, लगातार हो रही है।
पर 2021 और 22 के रिजल्ट अभी तक नहीं आए हैं। भोपाल में इन दिनों एक जिक्र है कि शिवराज सरकार धार्मिक फिगर्स के भरोसे है, इसीलिए धीरेन्द्र शास्त्री, इसीलिए प्रदीप मिश्रा, ऐसे कई लोगों को माहौल बनाने के लिए पूरा मैंडेट दे दिया गया
बहुत सम्मानित संत हैं ये, ये अपना कथा और बाकी काम करते हैं।
और हिंदू राष्ट्र का माहौल भी बनाते हैं। आडवाणी जी ने ऐसी पोजीशनिंग कर दी थी शिवराज जी की कि वो नरेंद्र मोदी के वर्सेस हो गए थे 2013 में।
ये बैठे बैठे रोते रहे सब, और ये कहते कहते मोदी जी का गला रुंध गया और आंखों, आ, उनकी आंखों से आंसू बह निकले।
क्या सांख्यिकी किसी नेता के जीवन में दाखिल होने का एक जरिया हो सकता है? एक मुख्यमंत्री जिसके नाम के आगे शोहरत की इबारत में ये लिखा है कि वो देश की सत्तारूढ़ पार्टी का सबसे ज़्यादा अवधि तक एक राज्य का मुख्यमंत्री है। लेकिन इन सब की शुरुआत कहाँ से होती है? ये राजनीति की दुनिया है, यहाँ पर प्रशस्ति है तो आक्षेप भी हैं।
विंध्याचल के किनारे का लड़का है, लेकिन हाल फिलहाल सुर्खियों में है क्योंकि उसके सूबे के सतपुड़ा भवन में आग लगी है। वो पाँव पाँव घूमने वाला है, लेकिन इन दिनों हेलीकॉप्टर से घूमकर लाडली बहना योजना का विस्तार कर रहा है। पर पाँव पाँव और हेलीकॉप्टर के बीच में पार्टी के कुछ बुजुर्ग हैं जो अपने अपने कोप भवन में बैठे हैं और मुख्यमंत्री की शिकायत कर रहे हैं। पार्टी के अध्यक्ष हैं जिनके कार्यकाल को लेकर अटकलों का सेंसेक्स भरपूर तेजी पकड़े हुए है। लाभार्थियों की योजनाएं हैं, लेकिन इन सब के बीच असहजता के कुछ मुहावरे भी हैं जिनकी चौक चौराहों पर चर्चा हो रही है कि शिवराज जी हमारे आज के Jamghat के पॉलिटिकल किस्सों की इस पॉलिटिकल इंटरव्यूज़ की series के आज के एपिसोड के वक्ता, आज के एपिसोड के मेहमान, वो इस बार अपने तेवर में कुछ कम दिखे क्या? क्योंकि जिनके लिए वो कह रहे थे माफ़ करो महाराज हमारा नेता शिवराज, उन्हीं को फिर स्वागत है महाराज कहना पड़ा। पर यह सियासत है, दांव पे चलते रहते हैं, इसलिए हमें श्रेयस्कर लगा कि चौक चौराहों की, सूबे के सब किनारों की चर्चाओं को समेटकर, चौराहे के चाणक्यों की सब थ्योरीज को सुनकर अंततः उस व्यक्ति के सामने बैठा जाए जो भारतीय जनता पार्टी का मध्य प्रदेश में दो दशक से सत्ता का पर्याय बना हुआ है। Jamghat में शिवराज जी आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
एक आज की ही सुर्खी से बात कर लेते हैं शुरू, और उसके बाद आपकी विकास योजनाएं और आपकी जीवन योजना पर आएंगे। आज जब हमने अखबार खोले भोपाल के, तो सब अखबारों के पहले पन्ने पर सतपुड़ा भवन में लगी आग का जिक्र था। कई बिंदु थे जिनकी तरफ ध्यान दिलाया गया। आपके मुख्य प्रतिद्वंदी कांग्रेस ने कहा कि ये फाइलें जलाकर अपने भ्रष्टाचार को छिपाने की कोशिश है। पत्रकारों ने संयोग याद दिलाया, 2013 की आग और 2018 की आग, भवन सेम उपक्रम सेम। और एक महत्वपूर्ण सवाल इन सब के बीच कुछ नीचे आया पैसेज में, वो ये है कि देश के इतने महत्वपूर्ण प्रदेश की राजधानी में अग्निशमन की इतनी कमज़ोर व्यवस्था कि तीसरी चौथी मंजिल से ऊपर आग लगी तो राष्ट्रीय आपदा के प्रबंध को देखते हुए वायुसेना को बुलाना पड़ा, जबकि इसी राजधानी में इतनी ऊंची इमारतों के निर्माण की मंजूरी दी गई है। आप क्या कहेंगे?
देखिए, संयोग कह लीजिए, स्वाभाविक रूप से प्रारंभिक जो जानकारियां आई है, शॉर्ट सर्किट के कारण वो आग लगी। आप मुझे ये बताइए, शाम के चार बजे जब चार हजार लोग उस भवन में काम कर रहे हैं, अपने अपने चैम्बर में बैठे हुए हैं, अपने अपने काम में व्यस्त हैं, लगे हुए हैं, कौन आग लगाने आएगा? क्या रात के अंधेरे में आग लगी? क्या छुट्टी के दिन आग लगी? दुर्भाग्य यह है कि अगर कोई दुर्घटना हो जाए तो हमारे प्रतिपक्षी मित्र इतने निम्न स्तर पर उतर आए हैं कि उस पर भी राजनीति करें, जबकि वो भी जानते हैं ईमानदारी से कि ऐसी कोई चीज़ हो ही नहीं सकती। आप बताइए, आज के डिजिटल युग में कोई रिकॉर्ड ऐसा है कि जो जल जाए तो मिलेगा नहीं? और उस अगर सत सतपुड़ा के उस हिस्से की आप बात करें तो उसमें ऐसी कोई चीज़ ही नहीं थी। कुल मिला के स्थापना के मामले थे। सवेरे भी मैंने आज विस्तार से बैठक की और बैठक करने के बाद फिर मैं बाहर दौरे पर गया था। एक उच्च स्तरीय कमेटी, क्योंकि जब तक पूरी जांच की रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक मैं कहूँ कि इस कारण लगी उस कारण लगी, वो उचित नहीं होगा, वो उसकी जांच करेगी। लेकिन मामला केवल गंभीर इसलिए है कि शॉर्ट सर्किट से आग लग कैसे गई, वो व्यवस्था भी ठीक होनी चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा होता है। अब जब आग फैली तो मेरी ड्यूटी ये थी कि जितने भी प्रयत्न किए जा सकते हैं सारे प्रयत्न हमको करना चाहिए। उस समय तेज हवा चल रही थी और ऊपर की मंजिल पे आग पहुंची थी, तो उस समय जो भी संसाधन उपलब्ध थे वो सारे जुटाए और जो हो सकते थे संभावित उनको हमने बुलाने की कोशिश की।
जी।
हाँ ठीक है, हमने आर्मी बुलाई, उसमें क्या दिक्कत है, अगर ज़रूरत पड़ी हमारे साथ यहाँ है तो जितने भी प्रयत्न किए जा सकते थे, मैं रात भर जागता रहा, खुद मॉनिटरिंग करता रहा और जो बेहतर हो सकता था आग बुझाने के लिए वो हमने सब किया।
जी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी आपकी बात हुई?
बिल्कुल, मेरी बात माननीय प्रधानमंत्री जी से हुई, माननीय गृह मंत्री जी से हुई, माननीय रक्षा मंत्री जी से हुई। मैंने तो वो तो आग बुझ गई थी नहीं, मैं तो हेलीकॉप्टर और क्योंकि ऊपर से पानी डाले। देखिए, उस समय संकट के समय जो बेहतर से बेहतर हो सकता है और प्रबंध किए जा सकते हैं, सबका इंतजाम करके रखना चाहिए, क्या दिक्कत है इसमें?
मुख्यमंत्री जी, एक सवाल लेकिन रह गया कि अग्निशमन के इंतज़ाम पर्याप्त क्यों नहीं है राजधानी में?
देखिए, इंतजाम थे लेकिन उत, उतनी ऊंची मंजिल तक कई बार खुलने में देर हुई, हाइड्रोलिक, हाँ, तो इस तरह की कुछ चीज़ें हुई है, उस पर देखेंगे।
आधे घंटे से ज़्यादा का। अच्छा, तो ये तो हो गई नकारात्मक सुर्खी जो शिवराज सरकार को लेकर बनी। जिस सुर्खी को लेकर सरकार ज़्यादा सजग भी है और उत्सुक भी है, वो है आपकी एक नई नवेली योजना, लाडली बहना योजना, जिसमें आप लगभग मेरे ख्याल से सवा करोड़ लाभार्थी हैं जिनको एक हज़ार रुपये दे रहे हैं।
सवा करोड़।
ये इस योजना का विचार कैसे आया?
देखिए, एक योजना नहीं, योजना की एक कड़ी है।
अच्छा,
बचपन से मैंने बहन और बेटी के साथ अन्याय होते हुए देखा, अपने गांव में देखा, अपने परिवार में देखा।
घर में
बेटे को ज़्यादा प्यार और बिटिया को कम लाड, बेटा बुढ़ापे की लाठी का सहारा, बेटी तो ससुराल चली जाएगी। देखिए, ये भारत की त्रासदी है कि एक ज़माना जब हम कहते थे यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, उसी देश में यह हालत हो गई कि बेटी तो बोझ है।
जी,
और स्थिति इतनी बिगड़ी कि जब विज्ञान ने प्रगति की और ये पता चल गया कि कोख में आने वाला बेटा है कि बेटी है, तो कई ऐसी घटनाएं हुई कि कोख को कत्लखाना बना दिया गया और बेटी कोख में मारी गई।
हम्म।
हम लोग जानते हैं। अब जब ये स्थिति मैं देखता था बचपन में, तो मन में सवाल पैदा होता था, दर्द भी होता था कि बेटा और बेटी एक ही माँ की कोख से जन्मे, एक ही परमात्मा ने बनाए, क्योंकि मैं तो ईश्वर में भरोसा रखता हूँ, इनमें भेद क्यों?
हम्म।
तो मैं बचपन से बेचैन रहता था और कहता था कि नहीं, ये भेद दूर होना चाहिए।
जी।
एक जगह एक छोटी सी सभा में बोलता बचपन से था, ये बात होगी तब मैं लगभग इलेवन के आसपास था, पढ़ता था।
हम्म।
तो वहाँ एक सामूहिक विवाह सम्मेलन हो रहा था, तो नेता के आने में देर थी, मैं तो कुछ भी नहीं था। तो लोगों ने कहा ये लड़का अच्छा बोलता, थोड़ी देर इसको खड़ा कर दो।
हम्म।
मैं वहाँ बोला कि देखो भैया, बेटा बेटी को बराबर मानो।
ये सीहोर की बात है।
हाँ, मेरे सीहोर जिले की बात है।
हम्म।
बेटी को आने दो। तो एक बूढ़ी अम्मा खड़ी हो गई, बड़ी बात कर रहा है, बेटी को आने दो, बेटी को आने दो। बेटी बड़ी हो गई तो शादी में दहेज का इंतजाम क्या तू करवाएगा? बात मेरे सीने में अंदर तक बैठ गई कि देखो भाषण से नहीं होगा, जब तक बेटी को लोग बोझ मानेंगे तब तक बेटी को पैदा नहीं होने देंगे, कोख में मारते रहेंगे।
हम्म।
और हमारे मध्य प्रदेश में सेक्स रेशियो हज़ार बेटों पे केवल 912 बेटियां रह गई थी और बेटियों की संख्या घटती जा रही थी लगातार।
हम्म।
मन में दर्द होता था, तकलीफ होती थी।
हम्म।
मैंने तब से ये तय किया कि कुछ ना कुछ करना चाहिए। पहला कदम मेरा था जब मैं एमएलए बना तो अपने क्षेत्र की गरीब बेटियों की शादी करता था। ये पूरा प्रदेश और भोपाल जानता है।
हम्म।
पैसा इकट्ठा करता था, सामान इकट्ठा करता था और गरीब बेटियों की शादी करता था मैं। उसके बाद जैसे ही मैं मुख्यमंत्री बना, मैंने सबसे पहली योजना बनाई कि बेटी की शादी को बोझ नहीं रहने दूंगा। अब मैं मुख्यमंत्री बन गया हूँ तो हमने तय की मास मैरिजेज, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना हमने बनाई 2006 में। लेकिन एक दर्द कसक रहा था अंदर, बेटा और बेटी में अंतर, सेक्स रेशियो बिगड़ रहा है, तो बेटी को कैसे लोग पैदा होने दें। तब लगा कि इसको भी वरदान बनाना पड़ेगा। और तब मेरे दिमाग में इस कल्पना ने जन्म लिया कि बेटी के पैदा होते ही अगर उसके नाम से हम पैसे जमा कर दें और उसको 21 साल पे लाख रुपए से ज़्यादा मिल जाए ये प्रारंभिक विचार था।
हम्म।
फिर मैंने उसको और डेवलप किया कि वो पाँचवीं पास करके छठवीं में जाए, पढ़ाई से जोड़ दो ताकि बेटी को पढ़ाए तो दो हज़ार दे देंगे। आठ पास करके नौवीं में जाए तो चार हज़ार देंगे, ग्यारहवीं बारहवीं में छः छः हज़ार देंगे, कॉलेज में अब साढ़े बारह हज़ार देते हैं, पास आउट करें तो साढ़े बारह हज़ार देते हैं, मेडिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई भी हम करवाएंगे और इक्कीस साल की हो जाएगी तो एक लाख देंगे।
हम्म।
मैंने तय किया कि मध्य प्रदेश की धरती पर बेटी पैदा होगी तो लखपति ही पैदा होगी, ताकि बेटी बोझ ना लगे, बेटी वरदान बन जाए। और मैं बता रहा हूँ सौरभ जी, उसका इम्पैक्ट असेसमेंट आप कीजिए, नौ सौ बारह बेटियां बढ़ के अब हज़ार पर नौ सौ छप्पन हो गई है लाडली लक्ष्मी योजना के कारण। पैंतालीस लाख से ज़्यादा बेटियां आज मेरी हैं जो मुझे मामा कहती हैं, मामा उनने ही कहना शुरू किया, लेकिन एक कड़ी नहीं, दर्द मिटा नहीं। तो हमने तय किया कि स्थानीय निकाय के चुनाव में फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन देंगे, राजनीतिक प्रतिनिधित्व मिलेगा तो घूंघट मार के घर में नहीं बैठेंगी, बाहर निकल के काम करेंगी।
हम्म।
आज फिफ्टी सिक्स परसेंट महिलाएं मेयर से लेके जिला पंचायत से लेके आपके सरपंच से लेके पंच तक है। यही नहीं रुका मैं, इसके बाद हमने तय किया पुलिस में थर्टी परसेंट भर्ती बेटियों को करूंगा।
हम्म।
इतना विरोध हुआ मेरा पुलिस में ही, पुलिस अफसर्स ने कहा कि क्या कर रहे हैं सर, गड़बड़ हो जाएगा। मैंने कहा जो हो जाए, थर्टी परसेंट तो बेटियां चाहिए पुलिस में। हमने थर्टी परसेंट बेटियों की पुलिस में भर्ती की, फिफ्टी परसेंट हमने शिक्षकों की जो जो नौकरियां थी उनमें कहा कि बेटी मास्टर तो बन सकती, पढ़ा सकती, क्या दिक्कत है। दूसरे गांव जाए पढ़ने तो हमने साइकिल दी, किताबें दी, यूनिफॉर्म दी, गांव की बेटी योजना बनाई, प्रतिभा किरण योजना बनाई कि अच्छे नंबर लाएगी तो। अब हमने एक योजना बनाई कि बारहवीं में अपने अपने गांव में जो पहले नंबर पे आएगी उसको स्कूटी देंगे हम, ये स्कूटी हम देने वाले हैं। लेकिन केवल इससे संतोष नहीं था। मैं जानता था कि आर्थिक रूप से कमज़ोर बहन की दुर्दशा गाँव में, गरीब घरों में, हज़ार रुपए की भी ज़रूरत पड़ जाए, बेटा बेटी दौड़ के आए माँ की गोद में बैठ गया कि माँ मुझे किताब दिला दे, माँ मुझे कपड़ा दिला दे, माँ मुझे चुस्सी दिला दे, आइसक्रीम खिला दे। मजबूर होती थी माँ अगर पैसे नहीं होते थे।
हम्म।
माए के जाना है और ये लगा कि जाऊंगी भाई के घर तो आएंगे उसके बेटा बेटी कहेंगे बुआ क्या लेके आई, और पति से पैसे मांगती थी तो पति कहता था जब देखो पैसे ही मांगते रहती, नहीं है चल। कितनी मजबूर होती थी वो मजबूरी बहनों की मेरे मन में तकलीफ पैदा करती थी। और इसलिए जो ये श्रृंखला है लाडली लक्ष्मी से लेके लाडली बहना तक की, उसका एक स्टेप है मेरा ये लाडली बहना कि बहन मजबूर नहीं रहेगी। देखिए मुझे बेटियां मामा कहती हैं, उनकी माँ मेरी बहन हुई, और बहन को भाई का फ़र्ज है कि कम से कम न्यूनतम जो खर्चे हैं उनकी व्यवस्था हो जाए।
हम्म।
लेकिन एक और मैं उदाहरण दूंगा, चूँकि ये बहुत चर्चा में है योजना। दो हज़ार सत्रह में मैंने बेगा, भारिया, सहरिया, ये अत्यंत पिछड़ी जनजातियां हैं ट्राइबल्स की, इन बहनों को मैंने दो हज़ार सत्रह में एक हज़ार रुपया देना शुरू किया था, जिसको कमलनाथ जी ने बंद कर दिया था कांग्रेस की सरकार आते ही।
मैंने बाद में इम्पैक्ट असेसमेंट करवाया तो उन घरों में पोषण की स्तर सुधर गया बच्चों का, क्योंकि माँ ने पैसे का दुरुपयोग नहीं किया। बेटे के लिए फल लाई, सब्जी लाई, दूध लाई, दाल लाई, तो पोषण का स्तर सुधर गया। उस समय और उत्साहित हुआ। मेरा पूरा विश्वास था कि एक बार पुरुष पैसे का दुरुपयोग कर सकता है, लेकिन महिला के पास पैसे जाएगी तो वो अपने परिवार की बेहतरी के लिए खर्च करेगी।
हम्म।
और इसलिए दिमाग में ये बात उपजी कि लाडली बहना योजना बनाओ और हज़ार रुपए दे के उसकी शुरुआत करो।
मैं इस योजना पर लौटूंगा क्योंकि आपके विपक्षियों ने भी एक प्रस्ताव दिया है, लेकिन चूंकि आपने पोषण का जिक्र किया तो थोड़ा सा विषयांतर कर लेता हूं। मुख्यमंत्री जी, मध्य प्रदेश में कुपोषण की स्थिति ताज़ा रिपोर्ट बताती है लगभग अठहत्तर हज़ार बच्चे कुपोषित हैं। ये वो बच्चे हैं जो आंगनवाड़ी पहुंचते हैं। एनएफएचएस का डेटा कहता है अंडरवेट बच्चों की संख्या बत्तीस फीसदी के राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा है। एक आग्रह को लेकर आपकी सरकार को घेरा गया कि shivraj singh chouhan सरकार को इस बात से क्या आपत्ति है यदि बच्चों के इस कुपोषण को दूर करने के लिए उनके मील में अंडा भी रहे, जो कमलनाथ सरकार ने लागू किया और आपने हटवा दिया। क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, पोषण का स्तर लगातार सुधर रहा है, ये तो आप N F H H S के जो आंकड़े वही बताते हैं, लेकिन और बेहतर काम करने की ज़रूरत है, मैं ईमानदारी से स्वीकार करता हूँ। और इसलिए हमने ऐसी योजना भी, जो बेगाबारिया एरिया में सबसे ज़्यादा कुपोषित बच्चे थे, इसलिए योजना हमने वहाँ से शुरू की थी कि हम कौन होते हैं कि अंडा खाएगा कि केला खाएगा कि दही खाएगा कि दूध पिएगा, माँ तय करेगी बेटे को क्या खाना है, इसलिए माँ को पैसे दे दो।
हम्म। हम्म। कोई सरकार का ये आग्रह नहीं है कि ये खाएं वो खाएं, ये चुनाव का हक है उनको ना।
नहीं, ये चुनाव का गया, इसलिए हमने कहा कि हम एक साथ बिठा के क्या अंडे खाओ सब, कहीं नहीं खाते अंडे, उन्होंने विरोध किया कि हमें नहीं खाना, तो अब अलग अलग इनके लिए अंडे लाओ और इनके लिए दूध लाओ गाय के लिए।
हाँ, बिल्कुल, हाँ।
और इसलिए हमने तय किया कि हम वो चीज़ देंगे जो सब खाते हैं, लेकिन अलग से हमने ये जो पैसे देना शुरू किया था उसका उद्देश्य एक ये था कि माँ जो पसंद करेगी वो खिलाएगी बच्चे को।
पैसे देने को लेके मध्य प्रदेश में एक नई चर्चा शुरू हो गई है। बोले बहनों की मौज है, शिवराज मामा आए, बोले हजार रुपए लो। एक बड़े मामा और हैं कमलनाथ मामा, वो कह रहे हैं हम डेढ़ हज़ार देंगे। जब उन्होंने कहा डेढ़ हज़ार तो शिवराज मामा ने कह दिया कि चिंता न करो हम दो हज़ार देंगे, तीन हज़ार देंगे। अब इसमें जो राज्य की वित्तीय हालत पर नज़र रखे बैठे पारखी हैं, वो पूछ रहे हैं इन दो, एक मुख्यमंत्री हैं एक पूर्व मुख्यमंत्री हैं, दोनों को मुख्यमंत्री बनना है, कुछ महीनों बाद दोनों की दावेदारी है। उनने कहा हज़ार, उनने कहा डेढ़ हज़ार, वो कह रहे हैं तीन हज़ार, कल को वो कह देंगे पाँच हज़ार, तो ये कहाँ रुकेगा?
देखिए, एक तो मैं आपको ये बताऊं कि उनने तो हज़ार रुपया आप पूछ लीजिए जो मैं देता था पहले से अत्यंत पिछड़ी जनजातियों की बहनों को, वो भी बंद कर दिया था उनने।
जी।
अब वो तो घबरा गए कि ये हज़ार रुपया में मामला ऐसा ना हो जाए, और इसलिए उनने जानबूझ के जो चीज़ उनके दिल दिमाग में थी ही नहीं, वैसी बात बोल दी। ये मैंने जो आपको बताया कि महिला सशक्तिकरण मेरी ज़िंदगी का मिशन है, मेरे दिल से निकला है, मेरी अंतरात्मा से निकला।
आप ये कह रहे हैं कि कमलनाथ जी ने इस हजार के उत्तर में पंद्रह सौ घोषित कर दिया।
और हाँ, उसके बाद ही उनने किए और पहले बंद कर चुके हैं वो। मैंने आपको बताया, मैं बार बार कह रहा हूँ कि बेगा बारिया सहरिया के हज़ार रुपये कमलनाथ जी ने बंद कर दिए, उनको दिए नहीं।
जी।
हमने योजना बनाई इसलिए कि बहन की छोटी ज़रूरतें भी पूरी हो और परिवार के पोषण का स्तर भी सुधरे, इसके लिए हमने प्रारंभ किया।
ठीक है।
अब ये योजना, इनमें से एक नहीं कई योजनाओं को का जनक मैं हूँ।
हम्म।
और जब हमने ये शुरू किया था तब बजट की स्थिति देख के हमने तय किया कि हम एक हज़ार से इसको शुरू करेंगे, लेकिन धीरे धीरे बढ़ाएंगे, कई चीज़ों की ज़रूरत होती।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब हम कई चीज़ें जो ज़रूरी है परिवार को वो नहीं देते।
हम्म।
अलग अलग राज्यों में कोई तेल भी देता है, कोई आटा भी देता है, कोई दाल भी देता है।
हम्म।
हमने तय किया कि हम पैसे देंगे, परिवार तय करेगा कि उसकी ज़रूरत क्या है, और इसलिए हम उसको समय समय पर बढ़ाएंगे। ये मैंने कहा है। जहाँ तक वित्तीय स्थिति का सवाल है, मध्य प्रदेश का बजट जब कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी तो इक्कीस हज़ार करोड़ का था, उसको बढ़ा के एक लाख करोड़ में कर पाया 2012 में, दो लाख करोड़ क्रॉस किया मैंने 2020-21 में, और 2023 में तीन लाख करोड़ क्रॉस करके हम तीन लाख चौदह हज़ार करोड़ का आज बजट है।
जी। हम्म। हम्म।
वित्तीय स्थिति पे जब बात होगी तो मैं विस्तार से चर्चा करूंगा। तो हमने जो कुछ किया वो सोच समझ के किया।
जी। हम्म। हाँ, क्योंकि बजट पे जब चर्चा होगी मुख्यमंत्री जी तो जो प्रदेश पे कर्ज है, देनदारियां हैं, उन पर भी चर्चा होगी, उस पर हम आएंगे।
परिवार की
पाँच सौ रुपये में सिलेंडर देने की बात कह रहे हैं कमलनाथ, क्या इस पे शिवराज जी कोई ऐलान करेंगे?
एक तो ये केवल गारंटी नहीं है, ये उनका चुनावी सोसा है।
वो कर्नाटक का उदाहरण दे रहे हैं।
उनको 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 चुनाव में कुछ करना है इसलिए वो कह रहे हैं, क्योंकि उनको लगा कि वहाँ कह दिया वहाँ हो गया, तो यहाँ कह देंगे तो शायद लोग हमारे साथ आ जाए। हम कांग्रेस की हर चीज़ की उनने कर दी इसलिए करेंगे, हमारा सोच नहीं है। हमारा सोच है संपूर्ण जनता का संपूर्ण कल्याण। हमारे सोच के केंद्र में एक नहीं अनेकों योजनाएं हैं जो इसके पहले भी कोई आज चला रहे हैं, ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
अब देखिए, हमने एक योजना शुरू की जिसमें हम गरीब मजदूर बहन को बेटा बेटी को जन्म देने के पहले चार हज़ार और जन्म देने के बाद बारह हज़ार रुपया देते थे। आज शुरू नहीं किया हमने, ये हमने नौ में दस में शुरू की, क्योंकि मजदूरी करने वाली बहन मैं गांव में देखता था हफ्ते भर भी आराम नहीं करती बेटा बेटी को जन्म देने के बाद, और अपने बच्चे को या तो घर पर रख देती या खेत की मेड़ पर रख के उसको मजदूरी करने जाना पड़ता था।
हम्म। हम्म।
हमने कहा इसको भी तो हक है, प्रसूति के बाद कम से कम एक महीना आराम करे, पोषण आहार ले।
हम्म।
तो एक नहीं, ऐसी हमारी अनेकों योजना, हमारी संबल जो कांग्रेस ने बंद कर दी थी, तो ऐसी हमारी योजनाओं की श्रृंखला है।
हम्म। जी।
कोई ऐसा नहीं कि आज चुनाव आ गया तो हमने झट से कह दी कि फलानी योजना।
कांग्रेसी कहेंगे।
हमारी तो हर साल, हमारी तो हर साल जैसी आवश्यकता होती है उसके हिसाब से हम योजना बनाते हैं।
जी। कांग्रेसी कहेंगे कि मुख्यमंत्री जी ने इतना लंबा जवाब दिया लेकिन पाँच सौ रुपये के सिलेंडर पे कोई प्रॉमिस नहीं दिया।
<laughs> कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना।
और वो ये भी कह रहे हैं कि 100 यूनिट बिजली माफ और 200 यूनिट बिजली पर बिल हाफ।
देखिए, वो पहले भी जब थे तो उन्होंने कहा था कर्जा माफ। क्या कर्जा माफ हुआ? गिन के कहा था राहुल गांधी जी ने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस दिन में कर्जा माफ, नहीं तो ग्यारहवें दिन मुख्यमंत्री बदल दूंगा। सवा साल बैठे रहे। उनने कहा था चार हज़ार रुपया महीना बेरोजगारी भत्ता देंगे, चार हज़ार रुपया महीना, एक को बेरोजगारी भत्ता दिया। उनने कहा था कि समूह का, स्व सहायता समूह का कर्जा माफ करेंगे, एक समूह का कर्जा माफ किया। उनने कहा था कि फसल पे न्यूनतम समर्थन मूल्य पे बोनस देंगे, एक भी किसान को बोनस दिया गया। नौ सौ उनके वादे थे, नौ सौ कोई पूरे नहीं किए। पुलंदा बना दिया, वचन पत्र जो सबसे बड़ा झूठ पत्र है, महाझूठ पत्र, उसका तो वो जवाब दे दें। पुलंदा लिख दिया केवल कहने के लिए, जो कह दे वो लिख डालो।
जी।
हम कहते नहीं हैं, हम तो कर रहे हैं।
अच्छा, मुख्यमंत्री जी, आपने अपने जवाब में कहा कि राहुल गांधी जी ने कहा था कि मुख्यमंत्री बदल देंगे, लेकिन आप लोगों ने सरकार बदल दी। लोग ये पूछ रहे हैं कि जनादेश भारतीय जनता पार्टी के पास नहीं था और shivraj singh chouhan का स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स ऐसा नहीं है कि आप कांग्रेस कांग्रेस की संस्कृति से तोड़ के विधायकों को लाएं, रिजॉर्ट पॉलिटिक्स करें। आपकी पार्टी के एक वरिष्ठ नेता ने मुझे बताया 2018 में जब मध्य प्रदेश के चुनाव परिणाम आ रहे थे तो मध्य प्रदेश के कई वरिष्ठ नेताओं की जो मुख्यमंत्री आवास में आपके साथ मौजूद थे और टीवी स्क्रीन पर रिजल्ट देख रहे थे, ये राय थी कि राजभवन में आनंदीबेन पटेल हैं, पूर्व भाजपा नेता और अब महामहिम, हमें कुछ दिन इंतज़ार करना चाहिए, अपने प्रबंधन कौशल पर भरोसा रखना चाहिए, जो छोटी पार्टियों के विधायक और निर्दलीय विधायक हैं वो आ जाएंगे और उसके बाद, लेकिन अगली सुबह जाके आपने इस्तीफा दे दिया। लोगों ने कहा shivraj singh chouhan का मन नहीं था कि इस तरह की लंगड़ी सरकार चलाई जाए, पर वही लोग पूछ रहे हैं कि मार्च 2020 आते आते shivraj singh chouhan का हृदय परिवर्तन हो गया या आला कमान ने उन्हें ऐसा करने के लिए कहा?
आला कमान का तो सवाल ही नहीं है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि बहुमत तो कांग्रेस का भी नहीं था दो हज़ार अठारह में, निर्दलीय भी थे, एक एक दो दो बसपा सपा के साथी भी थे, और वो सब साथियों में से कई लोग रास्ते में थे जो मुझे ये कहने आ रहे थे कि हम आपके साथ हैं।
जी।
लेकिन लेकिन हाँ, रास्ते में थे, सागर तक आ गए थे, अलग अलग दिशाओं से आ रहे थे, तीन तो आ, सागर ही लगभग पहुंच गए थे और वो मिलना चाहते थे मुझसे आके।
पांच विधायक रास्ते में थे। जी।
लेकिन मेरे कॉन्शियस ने अलाउ नहीं किया। मुझे लगा कि वोट हमारे ज़्यादा थे, ये भी आपकी जानकारी में, सीट संयोग से गणित में उनकी ज़्यादा हो गई, तो मुझे लगा कि जिसकी ज़्यादा सीट है सरकार उसको बनाना चाहिए। और सवेरे सीधे मैं गवर्नर साहब के पास गया, मैडम थे, और मैंने कहा कि ये मेरा इस्तीफ़ा।
आपने इस्तीफा देने से पहले पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह से चर्चा की थी?
हाँ, मैंने, मैंने उनको बिल्कुल चर्चा की थी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से पूछे मेरा नहीं होता ये। लेकिन उस समय जो परिस्थिति थी, मुझे लगा कि इन्हीं को सरकार चलाना चाहिए, बनाना चाहिए। और सवा साल में चुप नहीं बैठा। मैं ऐसा व्यक्ति नहीं था कि मुख्यमंत्री नहीं रहा तो अब मैं आराम कर लूँ, मैं लगातार लड़ता रहा।
हम्म। टाइगर अभी जिंदा है।
हाँ, मैंने कहा उस समय टाइगर अभी जिंदा है, लेकिन कमलनाथ जी ने अन्याय की अति कर दी। वल्लभ भवन दलालों का अड्डा उस समय बन गया था, खुले आम लूट होती थी, वो बात मन को तकलीफ देती थी। उन, उन वो और उनकी टीम अपने सहयोगियों को ही कुछ नहीं गिन रहे थे। अगर ज्योतिरादित्य जी ने वचन पत्र याद दिला दिया तो उनसे कह दिया कि निपट लो, सड़क पे आ जाओ, उनके बयान है ऐसे। उनने अपने लोगों को आहत किया। तीसरी बात यह हुई कि उनने व्यापक पैमाने पर बदले की राजनीति शुरू की। इसका होटल लपवा दो, बीजेपी का कार्यकर्ता है इसकी दुकानें तोड़वा दो, बुलडोजर चलवा दिए कई जगह। जब ये परिस्थिति बनी तो उनके ही लोग टूटे, हम नहीं। श्रीमान ज्योतिरादित्य Scindia जी को बार बार अपमानित किया गया, वचन पूरे नहीं किए गए, वादे निभाए नहीं गए। Scindia जी ने याद दिलाया तो उनसे कहा कि उतर आओ सड़क पर। अब उनने फैसला किया सरकार छोड़ने का, और उसके बाद जो परिस्थिति थी उसमें भारतीय जनता पार्टी के पास सरकार बनाने का अवसर था, तो विचार करके तय किया कि सरकार बनाए। लेकिन जनादेश ऐसा नहीं है कि वो वही कि वो अब, अब आपको पता सबने इस्तीफा दिया, विधायक नहीं रहे, वो विधायकी से इस्तीफा दिया।
वो तो उनकी व्यवस्था थी, दल बदल विरोधी कानून के।
हाँ, विधायक, लेकिन उसके बाद की बात मैं बता रहा हूँ, अगर इसको लोग गलत मानते तो हमको जिताते क्यों साहब?
जी।
भारतीय जनता पार्टी, अब डॉक्टर प्रभुराम चौधरी जी जब कांग्रेस में थे तो कितने वोट से जीते थे? जब हमारे साथ वो आए तो चौंसठ हज़ार वोटों से जिताया। तुलसी सिलावट तिरपन हज़ार वोटों से जीते, कोई चालीस से जीता, कोई अड़तीस से जीता।
हम्म।
जीत ऐसी भी नहीं थी कि कोई कोई हज़ार पाँच सौ की जीत हो गई हो।
इमरती देवी क्यों नहीं जीत पाई?
इट कुछ कुछ लोग हारे हैं, बहुत, वो संख्या बहुत कम है, आप जानते हैं, लेकिन भारी
लोगों ने कहा भाजपा के कद्दावर नेताओं ने सहयोग नहीं किया।
भारी बहुमत से हम लोग
आपके गृह मंत्री Narottam मिश्र का नाम लिया गया।
नहीं नहीं ये, ये
ज्योतिरादित्य Scindia ने नाराजगी जताई अंदर खाने की मीटिंग में, सत्य है?
नहीं, ये सच नहीं है, ये सच नहीं है। कुछ लोग, कुछ साथी हमारे हारे, लेकिन हम अधिकांश सीटें जीते और भारी बहुमत से जीते।
जी
तो, तो जन, जनादेश प्राप्त करके आए, ऐसा थोड़ी है कि जबरदस्ती बैठ गए।
बिल्कुल। मुख्यमंत्री जी, मध्य प्रदेश की जनता आपसे ये जानना चाहेगी कि ज्योतिरादित्य Scindia के साथ ये जो ऑपरेशन लोटस वाला पॉलिटिकल ऑपरेशन हुआ, फ्रंट में आप थे, ज्योतिरादित्य Scindia ने आपसे संपर्क किया, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से संपर्क किया, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा से संपर्क किया, ये ऑपरेशन हुआ कैसे?
नहीं, देखिए, हम लोगों का इसमें कोई रोल नहीं है, किसी का कोई हाथ नहीं है। कांग्रेस का एक बड़ा गुट ग्रुप टूट के अलग हुआ, तब पार्टी ने विचार करके
तो उन्होंने संपर्क किया होगा ना किसी से ये बताने के लिए कि हम आपके साथ आना चाहते हैं।
नहीं, वो तो टूट के पहले अलग हुए, अलग होने के बाद वो क्या करें, ये उनने तय किया।
उसके पहले ही जहाज़ में बैठ के गुड़गांव के होटलों में पहुंच चुके थे।
अब वो तो उनकी अपनी व्यवस्था होगी।
आपके मंत्री ने कहा, Narottam मिश्र का बयान है बाकायदा ऑन रिकॉर्ड, जब दिग्विजय सिंह ने कहा कि हमारे चार विधायकों को लेके जा रहे हैं तो Narottam मिश्र का बयान आया, चार नहीं पंद्रह है हमारे पास।
अब Narottam जी ने कैसे दिया वो तो Narottam जी बता सकते हैं, लेकिन उनको आहत किया गया, उनको अपमानित किया गया, उनको तवज्जो नहीं दी गई।
जी।
जब वो जाते थे जन जनता की समस्या लेके तो कहते थे चलो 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 चलो, मिलते नहीं थे कभी।
हम्म अच्छा।
अब अब ये उनका घर था, उनको संभालना था।
हम्म।
अपने साथियों को इतना आहत और अपमानित आप करें और वादे पूरे नहीं करें, वचन नहीं निभाएं, उसके कारण वो अलग हुए, उसके कारण ये परिस्थिति बनी।
मुख्यमंत्री जी, अब भाजपा का कार्यकर्ता यही सवाल पूछ रहा है अपने संगठन से, अपनी सरकार से, कि ये सत्ता का नंबर मेंटेन करने के लिए कांग्रेसी डीएनए वाले ज्योतिरादित्य खेमे के जिन लोगों को आप ले आए हैं, तो अब हम जो पिछले 10 साल, 20 साल, 30 साल से इनके विरोध की अपनी अपनी विधानसभाओं में राजनीति कर रहे हैं, हमारा क्या होगा, हमें कहाँ एडजस्ट कर किया जाएगा? एक लंबी फेहरिस्त है। अब आपकी सरकार में मंत्री रहे जयंत मलैया दमोह से, अब उनके सामने राहुल लोधी हैं। कितनी कितनी जगहों पे आपको समायोजित करना है?
देखिए, जो नए साथी आए हैं हमारे, वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं और ये ऐसा पहली बार नहीं हुआ मध्य प्रदेश में भी कि पहली बार कोई भारतीय जनता पार्टी में दूसरे दल के बाद आया हो।
हम्म।
आप ऐतिहासिक रूप से अगर देखेंगे, जब मध्य प्रदेश एक था तब भी समाजवादी पार्टी से लोग टूट के भारतीय जनता पार्टी में आए और बड़े शिव डॉक्टर शिव प्रसाद चिनपुरिया जी बड़े नेता थे, समाजवादी थे, वो आके जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष बने। ऐसे एक नहीं दर्जनों नाम हैं जो जनसंघ में नहीं थे, लेकिन दूसरी विचारधाराओं से आए भारतीय जनता पार्टी के साथ आके समरस हो गए। ये मित्र भी जो आए, Scindia जी की मैं प्रशंसा करूंगा कि वो एकदम बीजेपी में ऐसे घुल गए जैसे दूध में शक्कर मिलके एक हो जाती है। अब जब कोई नया व्यक्ति आता है तो स्वाभाविक रूप से वहाँ जो है उसको भी एडजस्ट करना होता है, लेकिन कोई बड़ा इसके कारण असंतोष है या कोई बड़ी तकलीफ है, ऐसा नहीं है। स्वाभाविक रूप से जब एक व्यक्ति आता है तो दूसरे के लिए भी उतना सम्मान और स्थान मिले और बनाए, ये हमारी ड्यूटी है पार्टी की। तो उस प्रयास में हम निरंतर बैठते हैं, चर्चा करते हैं।
मुख्यमंत्री समायोजन की बात करते हैं, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के इर्द गिर्द के लोग कहानियां सुनाते हैं, ज्योतिरादित्य Scindia वर्सेस वीडी शर्मा।
नहीं नहीं, ये मुझे इस पर कोई तथ्य नहीं लगता। वीडी शर्मा भारतीय जनता पार्टी के संस्कारित कार्यकर्ता हैं, विद्यार्थी परिषद में कई वर्षों तक पूर्णकालिक कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने काम किया है और इसलिए कोई आसपास के लोग कुछ कहते हैं और उस पे से वो कहते हैं, ये बात तो केवल कल्पनाओं में, ये, ये सच नहीं है।
ये भी कल्पनाओं में है क्या कि shivraj singh chouhan चाहते हैं कि अब वीडी शर्मा का कार्यकाल पूरा हो गया है तो चुनावों की दृष्टि से उन्हें विस्तार ना मिले।
नहीं नहीं, बिल्कुल
लोगों ने कहा कि पार्टी के संगठन मंत्री हितानंद शर्मा और मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने मिलकर ये तय किया है कि वीडी शर्मा की विदाई हो।
नहीं, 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 ये पता नहीं कौन कह रहा है और कहाँ से कह रहा है। ये सब जिनके पास कोई काम नहीं होता वो फैलाने का प्रयास करते हैं। वीडी शर्मा बहुत सक्षमता के साथ पार्टी का मध्य प्रदेश में नेतृत्व कर रहे हैं और हम लोग एक टीम के रूप में, अभी आपके आने के पहले हम ही लोग बैठे थे, मैं बाहर दौरे से दौरे से हम लौटे तो हम लोग साथ बैठे और अभी कल की योजनाएं बना रहे थे।
जी, विस्तार मिलेगा उन्हें कार्यकाल? जी। हम्म। कार्यकाल का विस्तार मिलेगा उन्हें?
मिल ही गया।
चुनाव तक वो रहेंगे अध्यक्ष?
मुझे कहीं कोई उसमें अस्वाभाविक लगता ही नहीं है। वो सक्षमता के साथ नेतृत्व कर रहे हैं, बढ़िया काम कर रहे हैं, रहेंगे वो।
तो ये जो कैलाश विजयवर्गीय, नरेंद्र तोमर और राजेंद्र शुक्ला के समर्थक अपनी अपनी गणित बता रहे हैं प्रदेश अध्यक्ष की।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में कोई किसी का समर्थक नहीं है, सब भारतीय जनता पार्टी के समर्थक है।
जी।
यहाँ मित्रता हो सकती है, स्वाभाविक रिश्ते हो सकते हैं, लेकिन कोई शिवराज के साथ है, कोई कैलाश के साथ है, कोई नरेंद्र तोमर जी के साथ है, ऐसा नहीं होता।
जी।
सब लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ ही होते हैं।
और सबकी महत्वाकांक्षाएं भी होती हैं।
महत्वाकांक्षाएं तो स्वाभाविक है, राजनीति में अगर रहेंगे, काम करेंगे तो जो काम मिलता है वो काम सब करते हैं और बेहतर कर पाएं।
जी। शिवराज जी, आपके बारे में जब मैं यहाँ के पुराने राजनीतिक पत्रकारों से बात कर रहा था तो उन्होंने बड़े दो तीन दिलचस्प प्रकरण बताए। बोले दो तरह के शिवराज हैं। हमने कहा बताइए साहब। बोले एक शिवराज हैं जो व्यक्तिगत जीवन में आप बात करेंगे तो आपको बहुत सहज सरल लगेंगे, पर एक दूसरे शिवराज हैं जो सहजता और सरलता के बीच राजनीति के चौसर पर कब कौन सी बाजी चलनी है विपक्षी के खिलाफ और पार्टी के भीतर जो विपक्षी हो सकते हैं उनके खिलाफ, उसमें माहिर हैं। फिर गिनाया गया, उन्होंने कहा एक शिवराज कंटिन्यूटी बाबू सिंह गौर के बाद से लेके अब तक प्रदेश अध्यक्षों की गिनती देखिए, नंद कुमार जी आए, प्रभात झा आए, नरेंद्र तोमर आए, राकेश सिंह आए, सब आए, सबके इर्द गिर्द की कोठरी ने कोठरी ने उनको हसरत पलवाई, अगले मुख्यमंत्री तो साहब आप ही हैं। सब निपटा दिए गए, सब कोप भवन में बैठे हैं, गिनवाया गया। कैलाश विजयवर्गीय महाराष्ट्र का दौरा कर रहे हैं, मध्य प्रदेश में जितनी सक्रियता होनी चाहिए नहीं है। प्रभात झा कुछ जिले दे दिए गए, जितना सक्रिय होना चाहिए नहीं है। यही बात राकेश सिंह मोघे, तो एक लंबी लिस्ट गिना दी गई। आपको लगता है कि आपकी पार्टी में बुजुर्ग नेताओं का एक जमावड़ा हो गया है जो अंदर खाने मुख्यमंत्री से या संगठन से पर्याप्त तवज्जो न मिलने के चलते नाराज है?
देखिए, मेरी ज़िंदगी एक मिशन है। मैंने कभी भी तय नहीं किया कि मैं क्या करूँगा। मेरे बारे में तय करने का काम पार्टी ही करती है। पार्टी ने ही आज तक किया है। मैं वो घटना भी आपको सुनाना चाहता हूँ जिस दिन मैं मुख्यमंत्री बना था।
बताइए सर।
मैं कोई कोशिश कर रहा हूँ कि मुख्यमंत्री बन जाऊँ, ये कभी नहीं हुआ। पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक थी, मैं पार्टी का प्रदेश का जनरल सेक्रेटरी था, उसके बाद अध्यक्ष मुझे मध्य प्रदेश में बना के भेजा गया।
जी।
मैं उस दिन, जिस दिन पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक थी, लगभग दोपहर के तीन बजे का समय होगा, मैं कभी दिन में नहीं सोता, लेकिन उस दिन मैं दिन में पता नहीं कैसे बिस्तर पर लेट गया और मुझे नींद लग गई, आँख लग गई।
जी। हम्म। आंख लग गई। जी।
मेरी पत्नी ने मुझे कहा, ने उसकी पत्नी के पहले मेरे घर की घंटी बजी
हम्म। अच्छा।
और हमने दरवाज़ा खोला तो सामने मैं जैसे ही उठा, भूपेंद्र हुड्डा खड़े हुए थे, जो हरियाणा के मुख्यमंत्री थे, उनकी पत्नी के साथ। क्योंकि मैं दिल्ली में रहता था, सात नंबर और नौ नंबर की दो कोठी थी पंडित पंत मार्ग पे, एक में वो रहते थे, एक में मैं रहता था।
जी।
तो पत्नी ने तो मुझे, हाँ, तो मेरी पत्नी ने तो मुझे पहले उठाया कि पट्टी चल रही, पट्टी चल रही, आप, आपको मुख्यमंत्री बनने का तय हो रहा है, इसमें आ रही पट्टी।
आशा हुड्डा जी और भूपेंद्र हुड्डा जी खड़े थे।
तो मैंने कहा कि सोने दो, आज बहुत दिनों के बाद सोया हूँ। बोल नहीं नहीं, तब तक हुड्डा जी आ गए।
हम्म।
हुड्डा जी ने मुझे बधाई दी। संयोग से उस समय तक वो हरियाणा के मुख्यमंत्री बन चुके थे, पहले वो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे और बगल की कोठियों में हम रहते थे, तो आना जाना मित्रता।
जी। आप विदिशा के सांसद, वो रोहतक के सांसद।
हाँ, वो रोहतक के सांसद थे। जब उनने मुझे बधाई दी, बुक पता नहीं कहाँ से बुकें अरेंज करके बधाई बधाई, पहले मैं बना, अब आप बन गए, हम दोनों पड़ोसी थे। <laughs> तो, तो पहला समाचार मुझे ऐसे मिला कि मैं मुख्यमंत्री के लिए मेरा नाम तय हो गया, बनते तो शपथ के बाद।
जी। हम्म।
इसके बाद केंद्रीय कार्यालय से मेरे पास फ़ोन आया तत्कालीन संगठन महामंत्री जी का कि आप कार्यालय आ जाइए।
जी। संजय जोशी जी।
हाँ, संजय जी का, आप कार्यालय आ जाइए। मैं कार्यालय गया तो कार्यालय में मुझे बताया गया कि ये तय हुआ है कि आपको मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनना है। मैं ऐसे मुख्यमंत्री बना।
जब मैं बना तब भी कई लोगों को अजीब लगा, मुझे भी लगा कि एकदम मुख्यमंत्री, क्योंकि मैं पहले मंत्री जैसे पदों पे कभी सरपंच भी नहीं रहा, मैं तो एमएलए एमपी रहा था, संगठन के पदों पे रहा था।
हम्म।
तो पार्टी ने तय करके मुझे मुख्यमंत्री बनाया। तब से लेके आज तक पार्टी ही फैसला करती कौन किस स्थान पर रहेगा। मैं सारे वरिष्ठों का हृदय से सम्मान करता हूँ, किसी से मेरे संबंध खराब नहीं, क्योंकि उनको सम्मान देना उनके कारण पार्टी है। सब लोगों ने इतना परिश्रम करके पार्टी खड़ी की है। और पार्टी में ये बात सही है कि पद बदलते रहते हैं, कभी कोई रहेगा कभी कोई रहेगा, लेकिन मान सम्मान सबका सुरक्षित रहना चाहिए। ये प्रयत्न हम लोग करते रहे हैं। बातें ये हवा में बहुत होती रहती है कि ये नाराज़ है कि वो नाराज़ है। कैलाश जी की आप बात कर रहे हैं, कैलाश जी हम आज आज ही हम साथ बैठे थे।
जी। हम्म।
जब सवेरे मैं समझता हूँ कि साढ़े दस बजे का समय होगा, हमारे कुछ मीडिया के इन्फ्लुएंसर मित्र आए थे उस समय, तो मैंने कहा कि थोड़ा सा कैलाश जी के साथ मैं बैठता हूँ, तो आज ही मिल के गए।
हम्म।
हम लोग लगातार मिलते जुलते रहते हैं, बैठते हैं, काम करते हैं। जो काम
मान सम्मान खूब है, सक्रियता नहीं है इन नेताओं की।
जो काम जिसको देते हैं। अब कैलाश जी को कहा आप महाराष्ट्र जाओ तो किसने कहा? पार्टी ने कहा कि महाराष्ट्र में जो पार्लियामेंट,
हम्म। आपने कहा नहीं पार्टी से कि कैलाश जी की आपको मालवा में जरूरत है?
मैं तो आग्रह कर रहा हूँ, नड्डा जी से आग्रह कर चुका हूँ मैं कि कैलाश जी, नरेंद्र सिंह जी, प्रहलाद पटेल जी, इन सबको ज़्यादा समय मध्य प्रदेश में देना चाहिए, लेकिन
पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुख्यमंत्री जी की नहीं सुन रहे हैं?
सुन नहीं रहे। <coughs> सुन नहीं रहे ये मैं नहीं कह रहा, लेकिन मैंने तो, आप कभी नड्डा जी से पूछिएगा, मैंने उनसे आग्रह किया कि कुछ ज़्यादा समय अब ये यहाँ दें।
जी।
केंद्रीय मंत्री है तो केंद्र में समय देना ही पड़ेगा। तोमर जी अगर केंद्रीय मंत्री हैं, प्रहलाद जी अगर केंद्रीय मंत्री है, फग्गन सिंह जी केंद्रीय मंत्री हैं, या वीरेंद्र कुमार खटीक जी केंद्रीय मंत्री हैं, Scindia जी केंद्रीय मंत्री है, तो केंद्र में समय देना ही पड़ेगा।
हम्म।
लेकिन मैंने कहा कि प्रायोरिटी अब मध्य प्रदेश को दें, उनको ज़्यादा काम बाहर अगर ना मिले तो ठीक रहेगा। और नड्डा जी ने कहा कि ज़रूर चुनाव के समय तो सबको लगाएंगे।
आपने केंद्रीय मंत्री कहा तो एक और खबर है, पुष्टि कर ही लेते हैं आज। कहा गया कि 2014 में जब नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की एनडीए की सरकार बनी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाहते थे कि shivraj singh chouhan उनकी कैबिनेट को विभूषित करें। आपको दिल्ली बुला के ये राजनीतिक संदेश दिया गया। आपने कहा नरेंद्र मोदी जी मैं भोपाल जाकर विचार करूंगा, आप भोपाल आए, आपका संदेश नहीं पहुंचा, विधायकों के बयान पहुंच गए कि हमारा मुख्यमंत्री तो शिवराज ही होना चाहिए।
नहीं, ये सब गलत है। अब जो गपोड़ेबाजी करते हैं उधर उधर के, उनकी उपज है।
हम्म।
कभी ऐसी बात कही नहीं गई, ना सामने आई। मोदी जी हमारे ऐसे नेता है जिनको केवल मैं नहीं, करोड़ों करोड़ लोग श्रद्धा और भक्ति के भाव से देखते हैं।
जी।
और मोदी जी कुछ कहे और ना माने ये कभी हो ही नहीं सकता। ऐसी कोई बात कभी हुई नहीं, पता नहीं कौन हवा में फैलाता रहता है।
अगर भविष्य में इस तरह का प्रस्ताव आएगा तो?
देखिए, मेरे बारे में मैं कोई फैसला नहीं करूंगा, मेरे बारे में जो भी पार्टी तय करेगी वही करूंगा।
अच्छा।
ये एक नहीं अनेकों बार कह चुका हूँ।
जी।
शायद अब आज तक की टीम ने मुझे पूछा था एक बार, तो मैंने कहा कि पार्टी कहेगी दरी बिछाएगी तो मैं दरी बिछाऊंगा, इसमें क्या है।
जी। इंडिया टुडे का कार्यक्रम था, मैं भी मंच पे था, राज चिंगप्पा जी थे, तब आपने कहा।
हाँ, इंडिया, हाँ सॉरी इंडिया टुडे के, हाँ तो मैंने कहा, अब मैं बार बार <laughs> कितनी बार मैं दोहराऊंगा कि पार्टी जो काम कहेगी।
आपने बड़ा सुंदर प्रसंग सुनाया। हम लोग एक सीरीज करते हैं पॉलिटिकल किस्सों की, उसमें जनता बहुत पसंद भी करती है कि किस तरह से हुड्डा जी ने आपको जगाया, सूचना मिली। इसके आगे का एक प्रसंग और है जिसके बारे में उतनी चर्चा नहीं होती है। शिवराज जी को केंद्रीय आला कमान ने तय किया कि अब वो अगले मुख्यमंत्री होंगे। बाबू सिंह गौर जी उन दिनों, बाबूलाल जी माफ़ करिएगा, बाबूलाल जी इंदौर में एक कार्यक्रम में थे।
बाबूलाल जी।
जेटली जी ने फ़ोन पे उनको भी सूचित किया। आवाज़ कुछ अस्पष्ट थी पर गौर साहब समझ गए कि संदेश क्या है। आप शताब्दी से आए थे, भोपाल से दिल्ली, हाँ, यहाँ पे दिल्ली से भोपाल आए, आपके स्वागत में विधायक थे। फिर शुरू होती है पार्टी विधायक दल की मीटिंग और उस मीटिंग में औपचारिक प्रस्ताव से पहले उमा भारती खड़ी होती हैं और कहती हैं कि वोटिंग करवाई जानी चाहिए। ऐसा हुआ था?
नहीं, उमा जी उस ने ऐसा मतलब ऐसी कोई घटना ही नहीं हुई कि वोटिंग करवाई जानी चाहिए।
उस प्रसंग के ठीक बाद पुलिस को लाठी फटकारनी पड़ी थी।
अब वो घटनाक्रम सब देखिए, मैं ये मानता हूँ अंतरात्मा से, उमा जी असाधारण व्यक्तित्व की धनी है। सदैव से मेरे और उमा जी के संबंध भाई और बहन के ही रहे। बरसों से हम लोग काम कर रहे हैं साथ में। युवा मोर्चे में जब मैं काम करता था तब भी उमा जी का स्नेह मुझे मिलता था। तो हमारे संबंध अगर आप पूरा देख लें, एक भी शब्द मैंने कभी उमा जी के बारे में कुछ बोला हो, वो परम आदरणीय है। मैं उनकी बहुत इज्जत करता हूँ अंतरात्मा से। इसलिए उमा जी से मेरे संबंध बहुत स्वाभाविक हैं, ऐसे भी नहीं कि उसमें कोई नाटकीयता हो, और आज नहीं बरसों से है,
2005 में भी थे,
हमेशा रहे।
उनकी तरफ से भी
उनकी तरफ से भी मैं कह रहा हूँ कि हमेशा उन्हें स्नेह देने में कभी कमी नहीं की। जितना स्नेह और लाड़ मुझे वो एक अलग विषय हो सकता है कोई, लेकिन जितना जितना स्नेह मुझे उमा जी से मिलता है, आप कई मौक़ों पर देखेंगे वो दुर्लभ सा होता है।
स्नेह था तो फिर पार्टी छोड़ के क्यों चले गए? एक बयानों की लंबी फेहरिस्त है मुख्यमंत्री जी। हम्म, आप कह रहे हैं कई मौक़ों पर देखें, हमने पिछले दिनों देखा उमा भारती देश की सांसद रही, देश की मंत्री रही, हाथ में पत्थर लेके शराब की दुकान का शीशा फोड़ रही हैं।
देखिए उनका उनका अपना देखिए उनका अपना मकसद और उद्देश्य नशा मुक्ति को लेके है, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। उनकी उन, उनकी उनकी
आप राज्य के मुख्यमंत्री हैं, अगर सब लोग ऐसे उठा के पत्थर शीशा फोड़ने लगे।
उनकी प्रतिबद्धताएं कुछ हैं, उनकी प्राथमिकता है कुछ है, जिसमें से एक है कि नशा मुक्त होना चाहिए मध्य प्रदेश, और मैं उनके इस भाव का आदर करता हूँ।
और उस पर पॉलिसी?
पॉलिसी हमने बनाई, हमने शराब के सारे अहाते बंद किए, मेजर चेंज किया हमने अपनी पॉलिसी में। कोई नई शराब की दुकान नहीं खुलेगी, कहीं ऐसी जगह नहीं खुलेगी जहाँ स्कूल हो, बड़ा कोई मंदिर हो, वहाँ शराब की दुकान नहीं खुलेगी। शराब पीने के अहाते जितने हुआ करते थे, जहाँ पहले शराब खरीद के लोग पीते थे और पीने के बाद फिर डोलते डालते निकलते थे, तो रास्ते में कई बार दुर्घटनाएं होती थी, कई बार अगर होश ठिकाने पर नहीं रहे तो ऐसी अशोभनीय चीज़ें भी प्रकाश में आती थी, इसलिए हमने सारे अहाते बंद कर दिए एक अप्रैल से।
हम्म। जी। उमा जी का जिक्र आया तो मुझे चूँकि उमा भारती की, shivraj singh chouhan की, सबकी राजनीति में भारतीय जनता युवा मोर्चा एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव है। पुराने पत्रकारों ने सिर्फ ये नहीं बताया हमें कि वी डी शर्मा और शिवराज जी के बीच ठीक नहीं या ज्योतिरादित्य के नहीं, उन्होंने कुछ अच्छी चीज़ें भी बताई आपके बारे में। उन्होंने बताया कि आप जब पार्टी के भाजयुमो के प्रदेश अध्यक्ष थे तो एक बहुत बड़ी आपने 1988 में यहाँ रैली की थी और पता नहीं कितनी दिशाओं से पाँव पाँव चल के आठ नौ दिशाओं से लोग आए थे, एक मशाल एकता यात्रा जैसा कुछ हुआ था। ये क्या प्रसंग था?
देखिए, हम लोगों ने युवा मोर्चे का मैं अध्यक्ष बना अठासी में, एटी एट में, और आते ही तय किया कि पूरे मध्य प्रदेश में उस समय अर्जुन सिंह जी की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, तो सरकार के खिलाफ नौजवानों को जगाया जाए।
जी। हम्म।
कई मुद्दे हमने निकाले, उन मुद्दों पर संघर्ष किया जाए। संघर्ष के अलग अलग तरीके होते हैं, लेकिन हमने तय किया कि प्रदेश की आठों दिशाओं से अलग अलग आठ कोने तय किए। छत्तीसगढ़ भी उस समय मध्य प्रदेश में हुआ करता था, तो आठों कोनों से लोग चलेंगे मसाले लेके पैदल, और महीनों चले, जैसे जगदलपुर से चले, जगदलपुर के भी आगे सुकमा से, तो 40 दिन में वो यात्रा यहाँ आई थी।
जी। अच्छा। जी।
40 दिन बच्चे चले।
हम्म।
अब मसाल में इतना था कि कुछ परमानेंट यात्री होते थे। कैलाश विजयवर्गीय जी मसाल के परमानेंट यात्री थे, वो भावरा से चले थे मसाल।
प्रेम पांडे, बृजमोहन अग्रवाल,
बृजमोहन अग्रवाल, प्रेम प्रकाश पांडे, राकेश सरोठिया जी, प्रहलाद पटेल जी, नरेंद्र सिंह तोमर जी, ये पूरी टीम उस समय की है।
हम्म, नरेंद्र तोमर जी।
उस समय ये नेतृत्व विकसित हुआ और पहचाना गया।
जी।
तो उस समय पार्टी में भी इस बात का भरोसा नहीं था कि ये लड़के पैदल चल लेंगे, बल्कि हमको तो पहले डांट मिली कि क्या पागलपन करते हो, मसाले लेके कौन जाएगा रास्ते में, फेंक फाँक के चल देंगे तो नाक और कट जाएगी, भग जाएंगे।
हम्म। हाँ, हमसे किसी ने कहा गौर साहब बड़े इसके खिलाफ थे।
हाँ, हाँ, गौर साहब का मैं बहुत आदर करता हूँ, लेकिन वो बहुत खिलाफ थे। उन्होंने कहा क्या तमाशा है, ये लड़के पैदल चलेंगे क्या, मसाला साल फेंक के भग जाएंगे कहीं, ऐसा मत करो।
हाँ।
लेकिन हमने बहुत आग्रहपूर्वक पार्टी को रिक्वेस्ट की, नारायण प्रसाद गुप्ता जी, उनका स्वर्गवास हो गया, बड़े आदरणीय नेता थे, उनसे मैं अकेले में जाके मिला और उनको मैंने कन्विंस किया कि आप थोड़ा सा माहौल ऐसा बनाइए कि हमको अनुमति मिल जाए, क्योंकि हम करना चाहते हैं।
जी।
तो फिर बाद में जब बैठक में बात उठी तो नाना साहब ने पूरी दम से कहा कि खुद करते नहीं हो, लड़कों को करने नहीं दे रहे, होगी निकलेगी यात्रा। तो बाद में फिर पार्टी ने सहम स्वीकृति दी, सहमति दी। उसके बाद मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि भोपाल में एक लाख नौजवान प्रदर्शन करेंगे। अब वो छोटा मोटा बयान छपता था, ज़्यादा तो छपता नहीं था। तो मुझे ठाकरे जी ने बुलाया, स्वर्गीय ठाक ठाकरे जी हम सबके पितृपुरुष हैं, कुशाभाऊ ठाकरे जी, और उनको हम आ, मतलब आप ये मानिए कि पूरा देश ही मानता है, लेकिन मध्य प्रदेश तक के कार्यकर्ता के तो वो प्रकाश स्तंभ है हमेशा से।
कुशाभाऊ ठाकरे।
तो उनने मुझे कहा कि क्या पागलपन करते हो जी, उनका क्या हो गया भाई साहब? बोले भाई अगर दो हज़ार आए तो पाँच हज़ार बोल दो, एक लाख कहाँ से आ जाएंगे, एक लाख बोल रहे हो तुम, सोच समझ के बोलते हो। तो मैंने कहा भाई साहब कोशिश कर रहे हैं, आ जाएंगे। कहाँ से आएंगे, कुछ भी कह देते हो। इसके पहले पार्टी ने सबसे बड़ी रैली की थी, वो हुई थी बावन हज़ार की, तुम एक लाख कहाँ से ले आओगे? अब मैं उस समय हाथ अपने मलता रहा और तर्क देता रहा, लेकिन किसी को भरोसा नहीं था कि इतनी बड़ी संख्या आई थी।
जी।
इतना ज़रूर किया ठाकरे जी ने जब देखा कि लड़का मेहनत कर रहा है, तो उस समय हमारे पास गाड़ी वगैरह नहीं हुआ करती थी, तो फिर उनने एक पुरानी एम्बेसडर उपलब्ध कराई कि चलो अब ये बसों से कहाँ कहाँ जाएगा, तो एक एम्बेसडर कार हमको दे दी कि ये ले जाओ, अब इससे दौरे करो तुम।
हम्म। हम्म।
तो कार की पिछली सीट पे ही मैं सोता था, दिन भर हम बैठ के करते थे, सभाएं करते थे, और रात में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे तो गाड़ी की पिछली सीट पे ही कई बार मैं सो जाता था ताकि सवेरे दूसरी जगह पहुंच सके।
हम्म।
तीन महीने पूरी टीम ने, जिनमें जो नाम अभी लिए थे हमने, सब शामिल थे, घनघोर परिश्रम किया। और सात अक्टूबर अट्ठासी को चारों दिशाओं से क्रांति मशाल लेके नौजवान जब आए तो प्रदेश चमत्कृत रह गया। एक लाख तेरह हजार लोगों ने ऑन रिकॉर्ड गिरफ्तारी, उस समय गिरफ्तारी होती थी बाकायदा, बस में पुलिस बिठाती थी, गिरफ्तार करके ले जाती थी और बाद में लौटने का वारंट भी देती थी जहाँ से आए।
हम्म।
तो एक लाख तेरह हजार गिरफ्तारी ऑन रिकॉर्ड हुई थी। वो इतना बड़ा प्रदर्शन था कि लोग हिल गए। और उसी प्रदर्शन के बाद फिर मेरी टीम को लीडरशिप की, हमारी इस टीम को मान्यता मिली और हम भी यूथ लीडर के रूप में जाने गए।
ये जवाब सुन के जितने आपके प्रदेश के भारतीय जनता युवा मोर्चा के कार्यकर्ता हैं वो बहुत खुश हो जाएंगे, क्योंकि अगला सवाल ये है कि इस प्रदर्शन के डेढ़ साल बाद जब चुनाव हुए तो भारतीय जनता युवा मोर्चा के तेईस लोगों को टिकट मिला विधायकी का। इस बार आप युवा मोर्चा के कितने लोगों को टिकट दिलवाएंगे?
ये भारतीय जनता पार्टी की चुनाव समिति तय करती है, लेकिन टिकट देने के जो मापदंड रहते हैं उसमें यूथ भी आए, और विशेषकर पार्टी कोशिश करती है, केंद्रीय नेतृत्व भी, कि युवाओं को भी मौका मिले, अनुभव भी हो, युवा भी हो, तो तय तो चुनाव समिति में होगा, लेकिन पर्याप्त मिले।
जी। आप इकतीस साल के थे और माननीय विधायक हो गए थे बुधनी से, बत्तीस के थे तो माननीय सांसद हो गए थे, तो वो लोग भी अपने कुर्ते में कलफ लगाए बैठे हैं ना।
निश्चित तौर पर युवाओं को भी स्थान मिलेगा।
अच्छा, इसमें वो युवा भी शामिल हैं जिनके माता-पिता राजनीति में हैं। नेता पुत्र बहुत चिंता में हैं, प्रभात झा के पुत्र, मालिनी गौड़ के पुत्र, एक लंबी लिस्ट है, Narottam मिश्र के पुत्र।
भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी की अपनी लाइन है, सोची समझी, उस लाइन पे हम लोग चलते हैं।
क्या वो लाइन है? नेता पुत्रों को टिकट नहीं मिलता?
नहीं, हम वंश वंशवाद के बारे में ये ये नहीं हो सकता कि कोई कोई राजतंत्र थोड़ी है कि एक ही एक ही परिवार बरसों तक चलता रहे। भारतीय राजनीति के ही दुर्भाग्य देखिए कि देश में कुछ ही परिवार सत्ता चलाते रहे। अब भारतीय जनता पार्टी भी यही करे कि पिता के बाद पुत्र को, पुत्र के बाद उनके पुत्र को, ये ठीक नहीं है कोई।
पर मुख्यमंत्री जी ऐसे तो कई उदाहरण हो गए। धूमल जी मुख्यमंत्री, अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री, धर्मेंद्र प्रधान के पिताजी रहे, अब धर्मेंद्र प्रधान जी हैं।
नहीं तो जहाँ एक्स्ट्रा, देखिए किसी में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्षमता है तो उसकी क्षमता को पार्टी नहीं नकारती, लेकिन पिता भी रहे पुत्र भी रहे, ये भारतीय जनता पार्टी में कम होता है, बाद में मौका मिलता है, जिस जिस पे क्षमता होती है उसको मिलता है ऑप्शन।
हम्म। क्या आपके बेटे क्या आपके बेटे कार्तिकेय चौहान को ये मौका मिलेगा कभी भविष्य में?
ये तो कार्तिक बताएगा उसको करना क्या है, फिलहाल तो उसकी ऐसी कोई इच्छा ही नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि पुत्रों पे मुझे जवाब नहीं देना चाहिए।
अच्छा जी ठीक है। मैं थोड़ा सा अभी हम लोग मशाल जुलूस तक आ गए, आपकी नेतागिरी जम गई, आप बुधनी से विधायक बन गए, लेकिन हम आपके एक पुराने मित्र से बात कर रहे थे तो उन्होंने बताया कि आज शिवराज बड़े सीएम हैं, घोषणाएं करते हैं, अमल करते हैं, जो भी करते हैं। एक टाइम था ये नेतागिरी कर रहे थे, इनके चाचा ने इनको बड़े तमाचे मारे थे। हैं, पोहप सिंह चौहान नाम था आपके चाचा का?
हाँ।
मुख्यमंत्री जी जब आप छोटे थे तो क्यों तमचियाए गए थे, क्या नेतागिरी कर रहे थे गांव में?
देखिए, बचपन में, बचपन से ही मैं ये कहूँ कि मैं तो शुद्ध रूप से भगवान के अस्तित्व में भरोसा रखने वाला बच्चा था और मेरी इच्छा होती थी कि मैं ध्रुव और प्रहलाद की तरह भगवान की गोद में बैठूं कभी, और इसलिए मैं बचपन से पूजा पाठ, भगवान मिल जाए, ये कोशिश करता रहता था।
हम्म। जी। जी।
लेकिन उसी के साथ मेरे मन में एक भाव डेवलप होता चला गया कि ज़िंदगी का मतलब क्या है। ज़िंदगी का मतलब केवल पेट भरना नहीं है, कुछ करना चाहिए।
हम्म।
उसी समय गीता जी मेरे हाथ लगी तो मैं पढ़ने की कोशिश करता था, कुछ समझ में आता था, कुछ नहीं आता था।
हम्म।
फिर मेरे हाथ स्वामी विवेकानंद जी की किताब लगी, उनने बिल्कुल जो बात कही थी कि तुम केवल साढ़े तीन हाथ के हाड़ मांस के पुतले नहीं हो, अमृत के पुत्र हो, ईश्वर के अंश हो, अनंत शक्तियों के भंडार हो, अमर आनंद के भागी हो, और प्रेरणा मिली कुछ करना चाहिए।
जी। हम्म। बिल्कुल। जी।
अब करना चाहिए तो हमने देखा कि आप अपने घर में ही काम करने वाले जो मजदूर होते हैं, एक हरवाहा और चरवाहा, हल चलाने वाला हरवाहा और ढोर चराने वाला चरवाहा, सुबह से लेकर रात तक मेहनत करते।
जी। हम्म।
सर्दी के दिनों में बुद्धा करके हमारे यहाँ चरवाहा था, वो आता था, गाल में दरारें पड़ी हुई है, पैर फटे हुए हैं, और लेट हो गया तो उसको डांट पड़ती थी, लेट क्यों आया।
हम्म।
तो मन में बड़ी पीड़ा होती थी कि इन बच्चों के साथ ये भेदभाव क्यों होता है, ये पढ़ते क्यों नहीं है, इनको दिन भर क्यों काम करना पड़ता है।
हम्म।
उसी में से मेरे मन में एक भाव उपजा कि मजदूरों के एक आंदोलन करना चाहिए जिसमें काम के घंटे तय हो और मजदूरी बढ़े।
हम्म।
पहले नाप के मजदूरी देते थे, पैसों में मजदूरी नहीं मिलती थी।
जी।
जो नापने का जो बर्तन होता था उसको पाई कहते थे और ढाई पाई मिलती थी। तो मैंने मजदूरों की एक बैठक मंदिर पर बुलाई, मंदिर ही होता था उस समय कि मैं इकट्ठे हूँ।
कितनी उम्र थी आप?
मैं सेवन्थ में पढ़ता था, सातवीं क्लास में। तो कुछ आए कुछ नहीं आए कि ये तो छोटा सा लड़का है। और वहाँ मैंने उनको भड़काने की कोशिश की कि अन्याय है ये, दिन भर मजदूरी करते हो, ढाई पाई मिलती, ढाई पाई नहीं पाँच पाई मिलना चाहिए। तो उन्होंने कहा भैया ये हो कैसे सकता है? तो मैंने कहा आंदोलन करेंगे। बोला आंदोलन क्या होता है? हमने कहा अपन जुलूस।
थोड़ा स्थानीय भाषा में बताइए तो समझ में आए, क्या बोले किसान?
उन्होंने ये कहा कि भैया जो आंदोलन का हो है, हमने कहा भैया अपन जा कह दें कि पाँच पाई दोगे तो काम नहीं करेंगे, और अपन उस पर जुलूस निकालेंगे, नारे लगाएंगे कि ढाई पाई दो, ढाई पाई नहीं पाँच पाई दो, नहीं तो काम बंद करेंगे।
हाँ। हम्म।
तो कुछ मजदूर फिर तैयार हो गए कि चलो भैया आंदोलन करें। गांव में बिजली नहीं थी, पेट्रोमैक्स हुआ करती थी, तो एक जैत की बात है, पेट्रोमैक्स हमने जलाई, एक मजदूर ने सर पे रखी और बाकी बीस पच्चीस साथ हो गए।
ये जैत की बात है आपका गांव। हम्म।
जिसने सर पे पेट्रोमैक्स रखी उसके बगल में मैं, और वो नारे लगा रहे थे ढाई पाई नहीं पाँच पाई लेंगे, नहीं तो काम बंद करेंगे।
हम्म।
जैसे ही वो जुलूस हमारे घर के दरवाजे पहुंचा, हमारे चाचा जी लाठी लेके निकले, आओ मैं देता हूँ तुम्हें पाँच पाई। अब लाठी जैसी उन्हें उठाई तो पेट्रोमैक्स फेंक के बाकी मजदूर तो भाग गए, मैं पकड़ा गया।
हाँ।
लाठी तो नहीं, उन्हें थप्पड़ों से फिर मेरी धुनाई की। और सवेरे ही मुझे, क्योंकि ये रात में आंदोलन चल रहा था हमारा सात आठ बजे, दूसरे दिन ही मुझे फिर भोपाल भेज दिया गया।
जी। आपने अपनी धार्मिक प्रवृत्ति का जिक्र किया। भोपाल में इन दिनों एक जिक्र है कि शिवराज सरकार धार्मिक फिगर्स के भरोसे है, इसीलिए धीरेन्द्र शास्त्री, इसीलिए प्रदीप मिश्रा, ऐसे कई लोगों को माहौल बनाने के लिए पूरा मैंडेट दे दिया गया है।
ये बिल्कुल गलत बात है। बहुत सम्मानित संत हैं ये, समाज इनको श्रद्धा की दृष्टि से देखता है और ये अपना कथा और बाकी काम करते हैं।
हम्म। और हिंदू राष्ट्र का माहौल भी बनाते हैं।
ये किसी पार्टी के नहीं हैं, ये तो सबके हैं। अब ये पता नहीं कहाँ कहाँ से चीज़ें चल जाती है।
आप कह रहे हैं सबके हैं। पुरी के शंकराचार्य निश्चला, निश्चलानंद सरस्वती, नहीं उन पे मैं आपकी टिप्पणी नहीं मांग रहा हूं मुख्यमंत्री जी।
अब देखो उस पर मैं टिप्पणी, शंकराचार्य जी पे मैं टिप्पणी, उनने किसके बारे में क्या कहा इसका जवाब
उन्होंने कहा, उन्होंने धीरेन्द्र शास्त्री को भाजपा का प्रचारक कहा।
अब कौन ने क्या कहा इस पे मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, उसका अधिकारी भी नहीं।
चलिए, लॉ एंड ऑर्डर का एक प्रश्न है, वो तो बता दीजिए। प्रदीप मिश्र, फरवरी 2023, सीहोर, कहते हैं चमत्कारी रुद्राक्ष बांटेंगे। इतनी बड़ी संख्या जुटती है, भगदड़ में दो तीन लोग भी मरते हैं, अव्यवस्था होती है, लॉ एंड ऑर्डर का प्रश्न होता है।
देखिए मैं इस
लोगों ने कहा कि अगर कोई और करता तो शिवराज जी बहुत सख्त होते, धर्म का मामला है इसलिए सरल हो गए।
आप, आप ये देखिए कि श्रद्धा से लोग लाखों की तादाद में आ गए।
जी।
अब उन लोगों का क्या करते, उनको कहाँ रोकते?
हम्म।
देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती जिसको आपको अलग दृष्टि से देखना पड़ता है।
जी।
कल्पना नहीं कर पाए कि इतने लोग आएंगे।
हम्म।
पुलिस ने व्यवस्था बनाने की कोशिश की और अंततः बना भी ली गई, लेकिन अप्रत्याशित भीड़ जब आ जाए और वो श्रद्धा से भरी हुई है, कोई अपराधी तो नहीं थे, वो तो श्रद्धा से भरे हुए लोग।
हम्म। हम्म। पर आपने इन सब बाबाओं को हिदायत दे दी है कि थोड़ा भीड़ को लेके पुलिस के साथ तयशुदा ढंग से चलिए ताकि अव्यवस्था ना हो।
नहीं, वो चर्चा सबसे हुई है कि व्यवस्थाएं बनी रहें ताकि उनके प्रति श्रद्धा और भक्ति रखने वाले लोग ठीक से अपनी श्रद्धा का प्रकटीकरण करते रहें और व्यवस्था बनी रहे।
श्रद्धा की बात चल रही है, धर्म की बात चल रही है, तो धार्मिक स्वतंत्रता कानून 2021 की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि जब हम इस कानून की बात कर रहे हैं तो कुछ हफ्ते पहले सुर्खियां थीं दमोह के एक विद्यालय की, कुछ हफ्ते पहले सुर्खियां थीं हिजबुल तहरीर के नए मॉड्यूल की, और आपकी पार्टी के जो कट्टर समर्थक हैं वो इस चीज़ से बड़े खफा हैं कि शिवराज सरकार की नाक के नीचे ये धर्मांतरण या इस तरह के मॉड्यूल कैसे चल पा रहे हैं।
देखिए 2006 में मैं मुख्यमंत्री बना।
जी।
लॉ एंड ऑर्डर की तीन समस्याएं मध्य प्रदेश में थी। नंबर एक, उत्तरी मध्य प्रदेश में डकैतों का आतंक था।
जी।
एक नहीं, बड़े बड़े डकैत गिरोह थे जिन पर फिल्में बॉलीवुड में बनती रही है। हमने तय किया मध्य प्रदेश की धरती पर या तो डाकू रहेंगे या शिवराज रहेगा, दोनों एक साथ नहीं रह सकते। सारे डकैतों को उस समय समाप्त किया या डकैतों ने डकैती छोड़ दी, आत्मसमर्पण किया। तब से आज तक एक भी सूचीबद्ध डकैतों का गिरोह मध्य प्रदेश में नहीं बन पाया।
जी।
दूसरी थी सिमी का एक बड़ा भारी नेटवर्क था यहाँ और आतंकवादी गतिविधियों में वो लोग लगे रहते थे।
जी। जी।
हमने उस नेटवर्क को ध्वस्त किया।
हम्म।
सिमी के जो लोग जेल में बंद थे, जेल तोड़ के भागने की कोशिश की, अगर आपको ध्यान हो तो एनकाउंटर में मारे गए, ज़्यादा दूर नहीं जा पाए।
हम्म।
नक्सल मध्य प्रदेश के एक हिस्से में था, बालाघाट में, तो हाँ, सिटिंग मिनिस्टर की गर्दन काट दी गई थी।
हाँ। हम्म।
हमने नक्सलवाद को काबू करने का काम किया। धर्मांतरण और विशेषकर लोभ, लालच, भय, प्रलोभन दे के करना, ये मध्य प्रदेश में अपराध है, जैसा कि आप जानते हैं, ने बताया भी।
हम्म।
जब ऐसी कोई घटना होती है तो सरकार कार्रवाई करती है, कड़ी कार्रवाई करती है। तो जहाँ होती है वहाँ कड़ी बार कार्रवाई करती है, नज़रें भी रखे हुए हैं, फिर भी कुछ चीज़ें होती है, उसको और गहराई से चेक करने का हम लोग प्रयास करते हैं।
एक बात और कही जा रही है मुख्यमंत्री जी कि आपका एक जो पॉलिटिकल स्टाइल है उस पर एक दबाव आ गया है। shivraj singh chouhan की लोग बात करते थे तो कहते थे कि भाई ये तो बड़ा परिवार वाला नेता है, ये नेतागिरी करने बैठता है मेज कुर्सी पे तो ये कहता है कि भाई तुम ये योजना लाए, इससे ये जो परिवार है मेरे प्रदेश के ये क्या करेंगे। तो परिवार वाली छवि, सबको साथ लेके चलने वाली छवि, उस छवि की तस्वीरें कैसी आती थी कि मुख्यमंत्री क्रिसमस भी मना रहे हैं, मुख्यमंत्री के घर में इफ्तार पार्टी भी हो रही है, मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा पर भी भेज रहे हैं, मुख्यमंत्री हज पर भी भेज रहे हैं। फिर आता है 2018 का साल, सत्ता बदलती है, फिर सत्ता आती है और दो चैलेंजर आ जाते हैं, एक नया मॉडल आ जाता है, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ और असम में हिमंत बिस्व शर्मा। अब शिवराज जी को मजबूरी में आक्रामक होना पड़ता है और मामा बुलडोजर वाले मामा हो जाते हैं।
मैं आपको ये बताऊं, मैंने पहले भी कोशिश की कि अपराधियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई आज नहीं 2006 से चल रही है।
हम्म।
डकैतों के खिलाफ भी मैंने बताया, सिमी का भी मैंने बताया, नक्सल का भी मैंने बताया। जब जब इस तरह की घटनाएं होती है हम लोग कड़ी कार्रवाई करते हैं। बेटियों के साथ अगर कोई दुराचार करेगा तो उसको फांसी के फंदे पर लटकाया जाएगा। कानून सबसे पहले मध्य प्रदेश ने बनाया।
जी।
ऐसे दुराचारी के हम घर भी ढहाते हैं, इलीगल अगर उनका कंस्ट्रक्शन है तो तोड़ते हैं उसको।
हम्म।
तो कड़ी कार्रवाई पहले से करते रहे। ये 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 अलग बात है कि योगी जी के बाद बुलडोजर ज़्यादा चर्चा में आया, उसके पहले बुलडोजर चलते थे तो चर्चा में नहीं आते थे।
आलोचक ये पूछ रहे हैं मुख्यमंत्री जी। अच्छा, आप कह रहे हैं कि shivraj singh chouhan योगी आदित्यनाथ से पहले से बुलडोजर चलवा रहे हैं।
नहीं, मैं मैं ये नहीं कह रहा कि पहले कड़ी कार्रवाई होती थी तो इस संदर्भ में नहीं लेते थे लोग, लेकिन यूपी में जिस ढंग से बड़े माफिया हैं और जैसा उनका सफाया किया गया है वो सचमुच में बहुत अभिनंदनीय है।
जी। हम्म।
मध्य प्रदेश में तो ऐसे बड़े माफिया है ही नहीं, छोटे मोटे हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई चलती रहती है।
हम्म। हम्म। पर कई लोगों ने यह भी कहा कि ये अचानक से अतिक्रमण का ख्याल तभी क्यों आता है जब कहीं खरगोन में घटना हो गई, इंदौर में घटना हो गई तो बुलडोजर चले गए।
नहीं नहीं, ये मैंने तो आपको मैंने तो आपको बताया कि उस, उसके पहले भी हमने किया है, लेकिन पहले उतना प्रकाश में नहीं आता था।
हम्म। और उस जल्दबाजी में प्रधानमंत्री आवास भी उड़ा दिया गया एक।
देखिए, अगर कोई अपराधी ने अपराध किया तो कोई कोई यहाँ से निर्देश थोड़ी जाते हैं। ये तो इस हमारे उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई के निर्देश है प्रशासन को, स्थानीय प्रशासन कार्रवाई करता है।
कोर्ट का भी तो इंतजार करना चाहिए कि वो तय करे।
इलीगल में कोर्ट का इंतजार क्यों करेंगे?
प्रधानमंत्री आवास इलीगल जमीन पे बना था।
ऐसा है कि कई बार रह रहे हैं अगर किसी ज़मीन पे बरसों से बन गया और वो इलीगल है, वो टूटना चाहिए नहीं टूटना चाहिए वो एक अलग विषय था।
हम्म।
मैंने कहा कि स्थानीय प्रशासन कई बार देखता है, टूट भी हो सकती है।
जी। टूटने से एक और जिक्र आ रहा है और ये आपकी पार्टी के जो धुर समर्थक हैं उन्होंने कहा कि साहब आप जा रहे हैं पूछने, ये सवाल पूछ लीजिएगा, हम बड़ा मन में दुखी हैं और शिवराज जी बहुत ही भक्त व्यक्ति हैं तो उनको तो पता होना चाहिए। एक बना काशी कॉरिडोर, देश भर में चर्चा हुई। एक बना महाकाल कॉरिडोर, यहाँ भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उद्घाटन करने आए। लेकिन अब खबरें ये बन रही हैं कि जो सप्तर्षियों की मूर्तियां लगाई गई वो ज़मीन पर लोटती नज़र आ रही हैं। लोग पूछ रहे हैं फीता काटने की जल्दबाजी थी या मुख्यमंत्री ने अपना कड़ा नियंत्रण नहीं रखा? इतनी बड़ी योजना जिस सिंहस्थ को लेके ये टोटका चलता था कि जो सीएम सिंहस्थ कराएगा वो जाएगा, आपने भव्य सिंहस्थ कराया, इस बार ये प्रबंधन में चूक कैसे हुई?
देखिए, महाकाल महालोक पूरा बना साढ़े तीन सौ करोड़ रुपया लगभग खर्च हुआ, उसमें मूर्ति साढ़े सात करोड़ रुपये लगे उसमें।
हम्म।
अब उसमें जो आंधी आई, जो प्रारंभिक तौर पे जो चीज़ आई, उसके कारण मूर्तियाँ वहाँ गिरी।
जी।
केवल सप्तऋषि, बाकी भी मूर्तियाँ अगर आप देखेंगे तो लगभग 178 मूर्तियाँ वहाँ पे हैं।
हम्म।
हमने तत्काल प्रारंभिक जांच करवाई।
हम्म।
आपको एक बात मैं ये बताना चाहता हूँ कि वहाँ जो भी निर्माण का काम हुआ है, मूर्तियाँ भी लगी है, तो तीन साल तक उनका मेंटेनेंस से लेके उनको अगर कोई डैमेज होती है तो उनको ठीक करने की व्यवस्था तक सारी चीज़ें कॉन्ट्रैक्टर को ही करनी पड़ेगी। तो प्रारंभिक जांच में जो चीज़ें आई उसमें ठीक ढंग से, अब मैं पूरा विश्लेषण उसका नहीं करूंगा क्योंकि अभी उसकी एक जांच हो रही है।
आपके मंत्री भूपेंद्र सिंह ने तो जाके क्लीन चिट दे दी, उन्होंने कहा जिसको कांग्रेसी को जिसको दिक्कत है जाके शिकायत करे।
हाँ, तो शिकायत कर रहे हैं उसमें। लेकिन देखिए, महाकाल महालोक की वो चीज़ नहीं देखे कितना भव्य बना है। आज भी दो लाख लोग शनिवार और इतवार को वहाँ आ रहे हैं।
हम्म।
उज्जैन की पूरी धार्मिक आस्था का केंद्र है, लाखों लोग आ रहे हैं।
जी।
अगर दूसरी दृष्टि से देखें तो बाकी पूरी इकोनॉमी बदल गई है।
हम्म।
अब एक कोई अगर ऐसी घटना हो गई तो उसके कारण सब खराब हो गया, सब गड़बड़ हो गया, ये सही नहीं है। जो चूक हुई वो लोग ठीक कर रहे हैं, और अगर किसी को कोई दोषी पाया जाएगा तो फिर देखा जाएगा। लेकिन कुल मिला के वो अद्भुत काम हुआ है।
अभी देखिए इस प्रसंग में आपके एक मंत्री जी का जिक्र आया तो हमें कहा गया कि शिवराज जी काम तो करना चाह रहे हैं खूब, लेकिन बड़ी स्थान विशेष की स्थानीय किस्म की दिक्कतें आ रही हैं। भूपेंद्र सिंह जी का भी जिक्र आया, हमसे कहा गया कि साहब उनसे सागर मॉडल के बारे में पूछेगा। हमने कहा ये मॉडल क्या है? बोले सागर से आते हैं तीन मंत्री, भूपेंद्र सिंह जी, सागर से आते हैं गोविंद राजपूत जी और सागर से आते हैं गोपाल भार्गव जी। बोले ये मंत्रियों को आके मुख्यमंत्री से कहना पड़ता है कि डीएमएसपी से भूपेंद्र सिंह की सुन रहे हैं, हमारी नहीं सुन रहे हैं। ये इस तरीके की खबरें आप तक पहुंचती हैं कि जिलों में मंत्रियों के समर्थकों के बीच सिर्फ फुटअव्वल चल रही है, जिससे सरकार की छवि प्रभावित हो रही है।
देखिए, कोई सिर्फ टव्वल नहीं है, साथ बैठते हैं, कोई समस्या आती है तो उसका समाधान करते हैं।
जी।
लेकिन कोई सिर है, फुटव्वल है, ये तो हवा में चीज़ें ज़्यादा चलती है, लोग चला देते हैं। जहाँ लोग रहते हैं वहाँ स्वाभाविक रूप से कुछ चीज़ें आती है सामने तो आपस में चर्चा करते हैं और चर्चा करके उसका समाधान करते हैं, लेकिन ऐसी सिर्फ फुटबॉल वाली स्थिति नहीं। आप तीनों से पूछ लीजिए।
जी, हमने पूछा गृह मंत्री Narottam मिश्र से, शिवराज जी अपनी योजनाओं के बारे में सरकार की बात करते हैं और शिवराज जी के गृह मंत्री एक समानांतर सेंसर बोर्ड चलाते हैं, कोई ऐड आए, कोई फिल्म आए, कोई गाना आए, Narottam मिश्र का बयान आता है। इस पर क्या कहेंगे?
नहीं, वो जवाब देने में सक्षम है, अगर आपने पूछा तो उन्हें जवाब दिया होगा।
जी, उन्होंने कहा कि वो हिंदू धर्म की आस्था की रक्षा के लिए यहाँ बैठे हैं।
तो जो उनकी ड्यूटी पूरी कर रहे हो।
ये ड्यूटी आपके द्वारा असाइन की गई है?
नहीं, ये तो देखिए, गृह मंत्री की के जो कर्तव्य हैं उनका वो पालन करते हैं, उन्होंने जवाब दिया होगा, मुझे पता नहीं अब आप मुझे अंधेरे में रख के कहो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा उन, उन, उन्हें अरे मुझे पता नहीं ना, आप आपकी आपकी और उनकी क्या चर्चा हुई मुझे पता नहीं ना, उसमें कोई फटाक से टिप्पणी कर दूं तो वो उचित नहीं होगा।
नहीं नहीं, मेरा काम मुख्यमंत्री जी किसी को अंधेरे में रखना नहीं है। वो इंटरव्यू भी आएगा जिसमें उन्होंने तमाम क्रियाएं प्रतिक्रियाएं बताई। ये आपकी यही खासियत मुझे बड़ा दिलचस्प लगती है कि आप सब लोगों ने कहा भी कि शिवराज जी वाणी का संयम समझते हैं, वो मंत्रियों को डांटते भी हैं तो एकांत में, और डांटते खूब हैं। ये बात सही है? आप मंत्रियों को खुराक देते रहते हैं बुला के?
नहीं, मित्रों को कोई डांटता थोड़ी है, लेकिन अगर कुछ ऐसा लगता है कि समझाना चाहिए तो हम लोग बात करते हैं आपस में, समझाते हैं।
मैं ये समझना चाहता हूं कि जब आपने कभी आपको ये समझाइश मिली, खास तौर पे तब जब आपने विक्रम वर्मा के खिलाफ प्रदेश अध्यक्ष के लिए पर्चा भरा था, कुशाभाऊ ठाकरे नाराज हुए थे आपसे?
नहीं, उनने कहा था कि भाई अगर लड़ना है, भारतीय जनता पार्टी में अपवाद होता है, ये बात ये बात सच है।
जी, क्या हुआ था थोड़ा विस्तार से बताइए, आप तो खुल के बात करने वाले व्यक्ति हैं।
नहीं, हुआ कुछ नहीं था, हुआ यही था कि
2003 की बात है या दो की?
नहीं, मुझे लगता है कि 2003 के भी पहले की बात है काफ़ी।
जी,
उसमें केवल इतना हुआ था कि अध्यक्ष चुना जाना है तो अध्यक्ष कोई भी तय हो सकता, तो उस समय उत्साहित होकर हम लोगों ने फॉर्म भर दिया था।
कौन कौन थे हम लोग में?
नहीं, मैं ही था और विक्रम
पर आपके साथ भी लोग थे, आपकी टीम थी,
नहीं, हम काफ़ी मित्र थे हमारे साथ, लेकिन ये तो, ये तो पार्टी की हमारी आंतरिक लोकतंत्र का प्रमाण है कि वो चुनाव हुआ, मैं हारा, विक्रम जी जीते, और हारने के बाद मैंने उनके बधाई दी और उनके साथ काम करना शुरू कर दिया।
नाम नहीं ले रहे हम आप। जी हाँ, कभी कभार ही दिखता है ये लोकतंत्र, अक्सर तो एक ही पर्चा भरा जाता है और वही निर्वाचित हो जाता
नहीं नहीं ठीक है, कई, कई बार ऐसा, एक बार नहीं, मध्य प्रदेश में तो इसके पहले भी हुआ है। देखिए, ये आंतरिक लोकतंत्र होना चाहिए, इसकी खूबी भी है, लेकिन बेहतर
है। आप ये कह देंगे फिर अगली बार अध्यक्ष के चुनाव में कई पर्चे भर जाएंगे, आपको दिक्कत होगी प्रबंधन में।
बेहतर बेहतर ये है कि भारतीय जनता पार्टी में बैठ के फैसले किए जाते हैं सर्वसम्मति से, सर्वसम्मति से ही फैसले होते हैं और उस फैसले को सब मानते हैं।
जी।
और वही मैं मानता हूं कि पार्टी के लिए हितकर भी होता है कि वोट की नौबत क्यों आए। मैं मानता हूं कि वो मेरी गलती थी, मुझे नहीं लड़ना चाहिए था, लेकिन उस समय लड़े क्योंकि कहा कि भाई हैं?
हम्म, लड़कपन था, लड़े क्योंकि लड़कपन था तब।
लड़कपन कह लीजिए, कुछ जोश की कह लीजिए।
2003 का विधानसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी को ऐतिहासिक बहुमत मिलता है।
ले
एक सीट पर कई लोगों की नज़र थी। सीट का नाम था राघोगढ़, जहां से 10 साल के मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे। उनके सामने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी थे shivraj singh chouhan. पार्टी ने क्या मैंडेट दिया था आपको?
पार्टी ने तय किया कि जाके राघोगढ़ लड़ना है। ये बात सच है कि मैं राघोगढ़ से नहीं हूँ, राघोगढ़ मेरा कोई व्यापक संपर्क भी नहीं था, परिचय भी नहीं था, लेकिन हम लोग तो जैसे आप अभी पूछ रहे थे पार्टी के सिपाही हैं, उन्होंने कहा राघोगढ़ जाके लड़ना है, घेरना है दिग्विजय जी को।
किसने ये कम्युनिकेट किया था आपको? किसकी तरफ संदेश आया?
नहीं, पार्टी पार्लियामेंट बोर्ड ने कहा कि जाओ लड़ो, तो हम लड़ गए।
जी। हम्म।
और लड़ गए तो वो लड़ाई हुई बड़ी मज़ेदार, आनंद भी बहुत आया।
हम्म।
<laughs> ये अलग बात है कि हम जीते नहीं,
लेकिन आपका करियर तो वहां से जोर पकड़ गया हार के बावजूद।
अब ये वो जाने। <laughs>
तीन वरिष्ठ नेता आए थे राघोगढ़ में आपका पर्चा भरवाने के लिए, अरुण जेटली, उमा भारती और कैलाश जोशी। सही बात है?
हाँ सही बात।
कैलाश जोशी के बेटे दीपक जोशी ने आरोप लगाया है आप पर कि आपने उनके पिता की, उनकी विरासत की अनदेखी की, पार्टी छोड़ के चले गए।
मैं मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा क्योंकि जोशी जी हमारे लिए राजनीति से परे हैं, बहुत सम्मानित व्यक्तित्व रहे हैं और मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने में उनका अतुलनीय योगदान है, इसलिए इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा।
पर उनके बेटे तो आप पे इल्जाम लगा के चले गए।
मुझे कोई दिक्कत नहीं है, वो इल्ज़ाम लगाएं जो चाहे करें, लेकिन मैं ऐसी चीज़ों पर टिप्पणी नहीं करता।
क्या वो आपके पास आए थे ये कहने के लिए कि उनके पिता का स्मारक नहीं बन रहा है?
देखिए, मैं अपनी मैं अपनी मैं अपनी ऊर्जा इस तरह के कामों में व्यय नहीं करता कि इसने कह दिया तो मैं भी झपट के गाली दूं।
जी। हम्म।
मैं अपना काम करता रहता हूँ।
अच्छा, एक और प्रसंग बताया गया मुख्यमंत्री जी, जहां आपका मन था तब आप खूब राजनीतिक रूप से ताकतवर भी थे, पर कर नहीं पाए मन की। 2018 में क्या ये बात सत्य है कि विधानसभा चुनाव हारने के बाद आप एक यात्रा निकालना चाहते थे लेकिन आपको अनुमति नहीं मिली?
नहीं नहीं, नहीं, ये सच नहीं है। कोई यात्रा निकालने का प्लान ही नहीं था। और अगर देखेंगे तो उस समय मैं बहुत घूमा, हम रुके कहीं नहीं, अलग अलग जगह हम आंदोलन करते रहे, प्रदर्शन करते रहे, तो लगातार प्रदेश में मेरा प्रवास चलता रहा।
जी। हम्म। जी। अच्छा, एक प्रसंग और है जिसको लेकर खूब बात होती है। ये पूछा जाता है अक्सर कि भारतीय जनता पार्टी में भविष्य में शीर्ष के दावेदार कौन होंगे। आप सबका जवाब भी हमें पता होता है कि आप लोग अनुशासित सिपाही हैं, खासतौर पे आप तो कहते हैं कि पार्टी दरी बिछाने को कहेगी तो भी करेंगे, पर कुछ नेताओं के नाम गिनाए जाते हैं जिसमें आपका नाम भी है, और फिर साथ में ये भी कहा जाता है कि इस नाम के साथ एक समस्या है। तो पूछा जाता है साहब क्या समस्या है और गुण क्या है? बोले गुण ये है कि सरल हैं, गुण ये है कि संघप्रिय हैं, गुण ये है कि सरकार चलाने का लंबा अनुभव है।
गुण ये भी है कि सामाजिक समीकरण जो राजनीति में ज़रूरी है उस पर भी फिट बैठते हैं। पर आडवाणी जी ने ऐसी पोजीशनिंग कर दी थी शिवराज जी की कि वो नरेंद्र मोदी के वर्सेस हो गए थे 2013 में।
देखिए, मोदी जी आज केवल पार्टी के नहीं, देश के और देश के नहीं दुनिया के नेता है, नेतृत्व कर रहे हैं, दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता।
जी। हम्म।
मैंने पहले ही कहा कि हम लोग अपने बारे में कभी नहीं सोचते कि किसको कहाँ रहना है। मोदी जी, मोदी जी, माननीय मोदी जी हमारे लीडर हैं, नेता हैं।
हम्म।
उनमें हमारा विश्वास और श्रद्धा और भक्ति तीनों हैं और हम उनकी लीडरशिप में काम कर रहे हैं।
हम्म।
जो काम दिया जाता वो काम करते रहते हैं, ना इसके दाएं देखते ना इसके बाएं देखते।
आप लालकृष्ण आडवाणी जी के संपर्क में हैं? आखिरी बार कब बात हुई थी?
बिल्कुल, मैं कई बार बात करता हूँ।
स्वास्थ्य ठीक है उनका?
हाँ, मतलब स्वास्थ्य जिस हिसाब से उनकी उम्र है, उनका स्वास्थ्य बहुत बढ़िया है।
सवाल ये इसलिए भी पूछा जा रहा था मुख्यमंत्री जी, जिस तरीके से आपकी संसदीय बोर्ड से विदाई हुई।
मैं उस समय जवाब दे चुका हूँ, आप थे मंच पे,
जी, वही जवाब है।
वही जवाब है। पार्टी जो कहेगी वो करेंगे। कोई ठेका है क्या shivraj singh chouhan का कि संसदीय बोर्ड में तू ही रहेगा?
हम्म।
भाई और दस प्रतिभाशाली लोग हैं, उनको क्यों मौका नहीं मिला?
जैसे सत्यनारायण जटिया जी।
हाँ, क्यों क्यों मौका नहीं मिले? इतने समर्पित व्यक्तित्व है जटिया जी, पूरी जिंदगी झोंक दी उनने, तो मौका मिलना चाहिए, उसमें क्या दिक्कत है?
जी। अच्छा, मौका, राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप, इन सब के बीच कमलनाथ जी का और आपका खूब जिक्र आता है। पर एक प्रसंग ये बताया गया कि दिग्विजय सिंह ने जब आपको एक घर अलॉट किया था, ये क्या कहानी है?
और मैं भी कई लोगों को घरेला मुख्यमंत्री होता हूँ तो करता हूँ।
जी।
देखिए, सामाजिक राजनीतिक कार्यकर्ता
कोई मिश्रा जी थे, उनका बंगला था, आपकी बड़ी इच्छा थी।
नहीं, नहीं, ऐसी कोई इच्छा नहीं थी, ऐसी कोई इच्छा का सवाल नहीं था।
हैं?
मैं भारतीय जनता पार्टी का सांसद भी था, प्रदेश का अध्यक्ष बना।
जी। हम्म।
यहाँ अध्यक्ष के नाते और पार्टी सांसद के नाते मुझे बंगला मिला था। तो ये
आप लोगों की आपस में बातचीत होती है?
हम लोग
आपकी, दिग्विजय सिंह की, कमलनाथ की और दूसरे नेताओं की?
नहीं, क्यों नहीं होती? अगर कभी मौका आता तो होती है। विधानसभा में मिलते हैं तो बात करते हैं, कहीं और।
कभी वो लोग आपको फ़ोन करते हैं किसी काम के लिए या आप उन्हें किसी संदेश के लिए?
अभी चुनाव का दौर चल रहा है तो फिलहाल तो सब अपने अपने कामों में व्यस्त है, लेकिन मध्य प्रदेश में ये सौजन्य रहा है कि अगर कोई पब्लिक इशू किसी को उठाना है तो मैं जब मुख्यमंत्री नहीं था तो मैं भी बात कर, लड़ता भी था, आंदोलन भी करता था और बात भी करता था।
हम्म। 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 हम्म।
वो भी बात कभी-कभी करते हैं, कोई रोज बात होती है ऐसा नहीं है, लेकिन किसी इशू पे अगर वो कुछ कहना चाहते हैं तो हम सुनते हैं भाई, लोकतंत्र है।
पर आपके राज्य से सांसद भी हैं दिग्विजय जी तो राज्यसभा के।
तो इसलिए अगर कोई सांसद बात कहेगा तो उसको आदर के साथ सुनना हमारा काम, उसमें क्या दिक्कत है?
पर क्या यही बात भोपाल की सांसद प्रज्ञा ठाकुर पर भी लागू होती है, जो अपने बयानों के लिए विवादित हैं?
नहीं, मैं हर एक के बारे में कोई टिप्पणी नहीं करूँगा, उनका आ, काम बहुत बेहतर है, अपने हिसाब से वो काम कर रही हैं। अब हर एक पे आप पूछोगे कि दिग्विजय जी पे बताओ, ये तो ये टिप्पणी करना मेरा अधिकार क्षेत्र थोड़ी।
ये इसलिए पूछा जा रहा है मुख्यमंत्री जी क्योंकि जब प्रज्ञा ठाकुर चुनाव लड़ रही थी 2019 में तो पार्टी के कद्दावर नेता विनय सहस्त्रबुद्धे को डेरा डालना पड़ा था भोपाल में।
किसी को डेरा नहीं डालना पड़ा, अकेला मैं सब साथियों को लेके जुट गया था। किसी को ये गलत बात है बिल्कुल कि विनय जी को डेरा डालना पड़ा, किसी को डेरा नहीं डालना।
मेरी खुद मुलाकात हुई थी तब उनसे।
नहीं, विनय जी प्रभारी थे हमारे प्रदेश के, प्रदेश में आना जाना आपको पता है कि विनय सहस्त्रबुद्धे जी उस समय भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश के प्रभारी थे, लेकिन वो केवल इसलिए आए हो कि डेरा डालना पड़ा, वो दस दूसरे कामों के लिए भी आते थे।
जी। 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 आपकी सम्मति थी इस टिकट के लिए या दिल्ली से बता दिया गया था?
बिल्कुल हमारी सम्मति के बिना कैसे होता? मतलब कम से कम केंद्र राज्य के लोगों से बात करता है, पूछ मतलब बताता है, बात करते हैं, बात करने के बाद ही तय हुआ, तो बिल्कुल हमारी सहमति थी।
जी। हम्म। आपकी एक योजना का खूब जिक्र हुआ, पेसा कानून, और लोगों ने कहा कि ये शिवराज सरकार का प्रयास है, पिछली बार आदिवासी इलाकों में पार्टी की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही। ये क्या कानून है, क्या मांगे थी? जहेज को लेकर भी बहुत सारी बात हुई।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सदैव से समाज के कमजोर वर्गों के कल्याण में मध्य प्रदेश में उल्लेखनीय काम किया है।
हम्म।
आप पेशा के पहले अगर जाएं तो ये बीजेपी की सरकार है मध्य प्रदेश में, जिसने पूरे ट्राइबल इलाकों में रोड्स का जाल बिछाया। मुझे ये कहते हुए गर्व है कि ट्राइबल क्षेत्र में दूर दूर तक स्कूल नहीं हुआ करते थे, तो बच्चे पढ़ने नहीं जाते थे,
हम्म। हम्म।
बहुत दूर स्कूल हुआ करते थे। तो पहले तो हमने साइकिलों की व्यवस्था की पढ़ने जाएं, लेकिन उसके बाद हमने school, high school, higher secondary स्कूलों की श्रृंखला खोली।
हम्म।
केवल इतने ही नहीं, हमने आश्रमशालाएं खोली, छात्रावास खोले, ताकि बच्चे वहाँ रह के पढ़ाई कर सके।
हम्म।
तो एक फेस था, तब शिक्षा की बहुत ज़रूरत थी। शिक्षा के साथ साथ हमने पानी पे काम किया, बिजली पे काम किया, सड़कों पे काम किया। जैसे हमने वहाँ कपिल धारा के कुएँ खुदवाए खूब, क्योंकि ऊंची नीची ज़मीन में पानी नहीं था तो उत्पादन कम होता था।
हम्म।
कपिल धारा के कुओं ने कई किसानों की वहाँ ज़िंदगी बदली, मतलब बेटर खेती होने लगी, शिक्षा का स्तर बेटर हो गया।
जी।
अनेकों चीज़ों में हमारे ट्राइबल समाज के भाई बहन भी आगे बढ़ने लगे।
हम्म।
इसके बाद पेशा में जो कुछ विशेष अधिकार जनजाति भाई बहनों को, ट्राइबल भाई बहनों को दिए गए, वो अधिकार हमने पेशा एक्ट लागू करके दिए।
हम्म।
जैसे अगर तेंदू पत्ता उसको तोड़ना है वनोपज, अभी तक फॉरेस्ट के लोग तोड़ते थे और वो मजदूरी बांटते थे।
जी। हम्म।
हमने तय किया कि ग्राम सभा अगर कोई तय करती है तो तेंदू पत्ता तोड़े, बेचे, जो इनकम आएगी वो ग्राम सभा की, जो आपस में काम आएगी।
हम्म। हम्म।
तो ऐसी दो सौ अड़सठ ग्राम सभाएं निकली जिनने कहा हम तेंदू पत्ता तोड़ेंगे। जैसे हमने गांव में विवाद और शांति निवारण समिति बनाई, छोटी मोटी चीज़ की एफआईआर क्यों हो?
हम्म।
पुरानी जो अपनी पद्धति और परंपरा रही है कि गांव में मिलकर समस्या का समाधान निकाल लिया जाए, झगड़े निपटाए जाएं, ताकि हर मामला थाने में ना जाए, एफआईआर हो, उसके बाद भटके ट्राइबल भाई बहन, तो विवाद और शांति और विवाद निवारण समितियां बनी जो विवाद निपटा रही सफलतापूर्वक।
जी। हम्म। जी।
अब छोटी मोटी रिपोर्ट नहीं होती, किसी को मजदूरी के लिए ले जाना है अगर तो गांव में बता के ले जाना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
ऐसे एक नहीं अगर मैं व्याख्या करूंगा तो घंटों लग जाएंगे।
जी।
तो ऐसे कई अधिकार पेसा एक्ट के, आ, में के अंतर्गत ट्राइबल भाई बहनों को दिए हैं जो उनको ज़मीन पर और सशक्त करने का काम कर रहे हैं।
हम्म। आप स्कूलों का जिक्र कर रहे थे, एक सीएम राइज स्कूल की भी कोई योजना है?
मध्य प्रदेश में ये योजना हमने शुरू की है क्योंकि शिक्षा की गुणवत्ता को और बेहतर करना ये हमारा धर्म है। और शिक्षा भी ऐसी हो कि ज्ञान भी दे, कौशल भी दे और नागरिकता के संस्कार, ये तीनों देने वाली शिक्षा। तो हम शिक्षा के स्तर में वैसे भी सुधार करने का लगातार प्रयास कर रहे हैं। इसलिए मध्य प्रदेश अगर आप देखेंगे तो प्राथमिक शिक्षा की गुणवत्ता में कभी सत्रहवें नंबर पर था, आज हम पाँचवें नंबर पर, उससे भी हम संतुष्ट नहीं हैं। फिर दिमाग में कल्पना आई कि हर गांव में बहुत अच्छे स्कूल चलाना थोड़ा कठिन काम है, टीचर्स की उपलब्धता, फिर बुनियादी सुविधाएं नहीं होती, मकान और बाकी रहने की सुविधा नहीं होती, उनके भी जो बच्चे होते हैं उनकी चिंता उनको पढ़ाई लिखाई की होती है। तो हमने सोचा कि हर 20-25 किलोमीटर के रेडियस में एक स्कूल खोलेंगे।
हम्म।
उस स्कूल में वो उसी गांव के लिए नहीं रहेगा, आसपास के कई गांव से बच्चे बस में बैठ के आएंगे, सवेरे आएंगे, दिन भर पढ़ाई करेंगे, शाम को वापस जाएंगे। उन स्कूलों में लाइब्रेरी होगी, लैब होगी, प्लेग्राउंड होगा, स्मार्ट क्लास होगी। जितनी
इसकी समय सीमा क्या तय की है आपने?
अब हमारे यहाँ तेज़ी से बन रहे स्कूलों के भवन, अभी स्कूल शुरू हो गया तीन सौ, लेकिन अभी उतना आनंद हमको नहीं आ रहा क्योंकि वो पुरानी बिल्डिंग में ही है।
हम्म।
तो सारी तरह की चीज़ें जो बदलना चाहते थे वो इतनी तेज़ी से नहीं बदली। लेकिन नई बिल्डिंग्स, अब एक बिल्डिंग बन के अभी तैयार हो गई, कई अभी तैयार होने की कगार पे आ गई है। वो पूरी बनने के बाद उसका वास्तविक स्वरूप आएगा। लेकिन अभी भी सीएम राइज स्कूल में शिक्षा का स्तर बेहतर हुआ है। ये भी पूरी कल्पना जब मेरी साकार होगी तो ग्रामीण क्षेत्र की शिक्षा का स्तर ही बदल जाएगा, ये मेरा विश्वास है। क्योंकि स्मार्ट क्लास अगर है तो ज़रूरी नहीं कि वो गांव में आके पढ़ाए, वो भोपाल से पढ़ाएंगे बच्चों को, वर्चुअली जुड़ेंगे टीचर, दिल्ली मुंबई से भी मैं जोड़ सकता हूँ विशेषज्ञों को।
कंप्यूटर साइंस का यही कमाल है।
तो कहाँ तो कहीं से भी विद्वान शिक्षक उनको नहीं तो गांव में हर एक विद्वान से कहीं जाके गांव में पढ़ाओ तो नहीं आएगा वो। तो गुणवत्ता सुधारने के लिए एक अभिनव प्रयास हमारा ये।
मुख्यमंत्री जी, आप अभिनव प्रयास की बात कर रहे हैं, आपने खुद कहा कि बड़े शहरों में बैठे व्यक्ति, पर मुझे मध्य प्रदेश के शिक्षा बोर्ड में एक बड़ी विसंगति दिखी। मध्य प्रदेश में कंप्यूटर साइंस स्कूल में एक विषय के तौर पर नहीं है। इसकी वजह क्या है? एक तरफ हम कह रहे हैं कि हम भविष्योन्मुखी शिक्षा की बात कर रहे हैं, नई एजुकेशन पॉलिसी आई है और कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट ही नहीं है।
इसमें जैसे मैंने आपको जैसे मैंने आपको बताया लैब, लाइब्रेरी, कंप्यूटर सब होंगे। और कई स्कूलों में, जैसे मैं बताता हूँ सीहोर ज़िले में हर स्कूल में हमने तय किया कि कम आ, वहाँ स्मार्ट क्लास होगी। कई स्कूलों में कंप्यूटर है जहाँ कंप्यूटर बच्चों को सिखाए जाते हैं, नहीं है बिल्कुल ऐसी बात।
सब्जेक्ट के तौर पे कब इंट्रोड्यूस होगा मध्य प्रदेश बोर्ड में?
हमारी पाठ्यक्रम समिति बनी है, वो लगातार विचार करके फैसले करती है, नई शिक्षा नीति को अक्षरशः लागू करने का हम प्रयत्न कर रहे हैं।
क्योंकि आप तो मुख्यमंत्री हैं, उनको आपकी बात माननी पड़ेगी।
नहीं नहीं माननी पड़ेगी, उसलिए तो कई जगह कंप्यूटर लगे हुए हैं।
जी, विषय के तौर पर भी आएगा, विचार है ये सरकार।
नहीं, विषय के तौर पर भी आएगा निश्चित तौर पर, विचार चल भी रहा है और उस पर काम भी हो रहा है।
अच्छा, अब हम कंप्यूटर से आ जाते हैं रोजगार पे। हर ज़िले में रोजगार कार्यालय खोले हैं आपने। इनके ज़रिए अप्रैल 2020 से राज्य में रजिस्टर्ड उनतालीस लाख बेरोजगारों में, ये मध्य प्रदेश की विधानसभा में दिया आंकड़ा है, 21 लोगों को उन रोजगार कार्यालयों के तहत रोजगार मिला। अलग से मिल रहा है, उस पर मैं आऊँगा।
<laughs> आप भी प्रियंका जी की तरफ, आप प्रियंका जी की तरफ बात कर रहे हैं।
ये विधानसभा में दिया जवाब है 1 मार्च को। प्रियंका जी कौन सर?
वो शायद प्रियंका जी ने कहा कि इक्कीस लोगों को ही रोजगार मिला। अभी अभी एक लाख पदों पर भर्तियां चालू हुई। एक ही दिन में हमने बाईस हजार लोगों को नियुक्ति पत्र दिए थे, प्रधानमंत्री जी स्वयं जुड़े थे।
जी। जी।
तो अभी लगभग एक लाख में से एक साल की बात कर रहा हूं मैं, इसी साल की सरकारी नौकरी की बात कर रहा हूं मैं, लगभग हमारी साठ हजार भर्तियां पूरी हो रही है, चालीस हजार पर प्रक्रिया चल रही है।
जी। जी।
वो जैसे पूरी होगी नई पचास हजार भर्तियां फिर निकलेगी। तो एक हमारा रोजगार शासकीय नौकरियों में, लेकिन शासकीय नौकरियों में सबको रोजगार नहीं दिया जा सकता, ये हम और आप सब जानते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
जब तक हम वैकल्पिक अवसर नहीं खोलेंगे।
हम्म।
महीने में एक दिन हमारा रोजगार दिवस होता है मध्य प्रदेश में।
हम्म।
रोजगार दिवस के दिन हम स्वरोजगार की जितनी योजनाएं हैं उन सारी योजनाओं को एक जगह से क्रियान्वित करते हैं।
हम्म।
तो हर महीने ढाई लाख से लेकर तीन लाख बच्चों को प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना, अनेकों योजनाएं हमारी, उनके अंतर्गत हम स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराते हैं।
जी।
नंबर तीन, निवेश मध्य प्रदेश में लगातार आ रहा है, अलग-अलग सेक्टर में आ रहा है, उनके माध्यम से भी हर महीना रोजगार के अवसर सृजित होते हैं, रोजगार मिलता है।
विपक्षी कह रहे हैं कि मेमोरेंडम ज़्यादा आते हैं, बड़ा आंकड़ा बता दिया जाता है निवेश का, लेकिन ज़मीन पे नहीं दिख रहे हैं ये निवेश।
अब विपक्षी तो ये कहते रहेंगे, लेकिन ये, ये तो, ये तो ऑन रिकॉर्ड मैं कह रहा हूँ, ऑन रिकॉर्ड हम तो देते हैं हर एक को।
हम्म।
ऐसा थोड़ी कि मैंने केवल भाषण दे दिया कितने लोगों को। रोजगार दिवस पे एक जगह मैं रहता हूँ, मेरे साथ लोग रहते हैं जिनके स्वरोजगार के प्रकरण स्वीकृत होते हैं, पैसा जाता है, और अलग-अलग जिलों में कार्यक्रम सेम डे होता है।
हम्म।
हमारे मंत्री विधायक होते हैं और वहाँ लोगों को जोड़ते हैं। तो ये तो ऑथेंटिक आंकड़े हैं कि मिल रहा है, केवल नौकरी नहीं, स्वरोजगार के माध्यम से भी
क्या आपको लगता है मुख्यमंत्री जी की रोजगार कार्यालय जैसी पुरानी अवधारणा को अब खत्म कर देना चाहिए?
हमने, हमने परिवर्तित किया है इसको,
पौने सत्रह करोड़ रुपए आपकी सरकार के खर्च हो रहे हैं इन कार्यालयों को चलाने में।
हमने परिवर्तित किया है, उस अवधारणा को भी बदलने की हमने कोशिश की है।
मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग 2019, 20, 21, 22, 20 का भी रिजल्ट आया, बाकी सब अटके हुए हैं। सवाल ये पूछते हैं नौजवान कि भाई हमारे तो वर्ष तय, अटेम्प्ट तय, एक तैयारी की मियाद तय, स्वयं सिद्ध सक्षम सरकार हर साल नियमबद्ध तरीके से ये पीसीएस के इम्तिहान, एमपीएससी के इम्तिहान क्यों नहीं करवा पा रही है? इतने पुराने पुराने चल रहे हैं।
परीक्षाएं अब निरंतर हो रही है, लगातार हो रही है और रिजल्ट भी अब आ रहे हैं। बीच में देखो कोविड के दौरान नहीं हुई तो नहीं हुई, सब परिस्थितियाँ ही नहीं थी वैसी।
2021 पर 2021 और 22 के रिजल्ट अभी तक नहीं आए हैं।
नहीं, अधिकांश रिजल्ट आ गए हैं, बाकी कोई रुका होगा तो मैं पीएससी उसको निकालेगी।
2023 मैहर से आपके विधायक हैं नारायण त्रिपाठी, उन्होंने एक पार्टी बनाई है, विंध्य विकास पार्टी।
अब उस पर मैं क्यों टिप्पणी करूं, उनका काम
आपकी पार्टी के विधायक हैं मुख्यमंत्री जी, निष्कासित कर दिया आपने।
वो जाने। वो भारतीय जनता पार्टी अपने किसी भी कार्यकर्ता के बारे में जैसा सोचती है वैसा फैसला करती है।
मैं एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहता हूं, आपके मन का सवाल है ये। अटल बिहारी वाजपेयी उन्नीस सौ इक्यानवे में लखनऊ और विदिशा से सांसद बनते हैं। लखनऊ की सीट वो रिटेन करते हैं, विदिशा की सीट छोड़ते हैं और यहाँ से बुधनी के विधायक shivraj singh chouhan को चुनाव लड़वाया जाता है, वो जीतते हैं। जबकि उस वर्ष लोकसभा के चुनाव की दृष्टि से राज्य में सुंदरलाल पटवा की सरकार होने के बावजूद 40 में आप 12 सीटें ही जीत पाए थे। और यहाँ से shivraj singh chouhan की राजनीतिक जीवन में अटल बिहारी वाजपेयी और भी सक्रिय रूप से दाखिल होते हैं। उनसे जुड़ी स्मृतियों के बारे में बताइए।
कई स्मृतियां जुड़ी हुई है अटल जी का। बहुत
पहली बार कब मिले आप?
ऐसा था, मैं बचपन से उनको दूर से देखता था और अटल जी की वक्तृत्व कला का मैं दीवाना था और पता चलता था कि अटल जी की सभा होगी तो भोपाल में जब मैं पढ़ता भी था, जैसे मैंने बताया बचपन से पढ़ने आ गया था, तो मैं वहाँ सभा सुनने जाता था कि अटल जी बोलेंगे और उनको सुन के मन गदगद हो जाता था और हम ये मानते थे कि ये अपने आइडियल है, ऐसा लीडर चाहिए देश में।
जी। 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 हम्म।
लेकिन पहली मुलाकात हमारी हुई उनसे जब हम युवा मोर्चे में काम करते थे। भारतीय जनता पार्टी ने एक आंदोलन किया था।
हम्म।
मुलाकात दूर से देखने की या चलते चलते मिलने की तो होती थी, लेकिन हम 82 में एक आंदोलन करने के बाद जेल गए हम लोग। तो अटल जी, अच्छा स्टेडियम को ही जेल बना दिया गया था, ये टीन सेट स्टेडियम था भोपाल की, राजधानी में प्रदर्शन होते थे।
कहाँ की बात है ये? भोपाल? अच्छा। जी।
तो उस समय उनसे पहली मुलाकात आमने सामने बैठ के हुई।
हम्म।
जितना उनका फक्कड़ स्वभाव था, छोटों को भी स्नेह देना, मस्त मतलब आनंद में रहना।
और तब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी थे पार्टी के पहले?
और हाँ, उस समय अध्यक्ष थे नहीं थे वो मुझे एकदम ध्यान नहीं शायद।
जी जी थे। बयासी की बात बता रहे हैं आप?
हाँ, 82 में, हाँ 82 में अध्यक्ष थे, 80 में भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ।
हाँ, तब वो अध्यक्ष मुंबई अधिवेशन में बने थे।
इतने प्रेम से मिले, हम तो छोटे थे, बहुत छोटे थे, कोई अहमियत ही नहीं थी, एक साधारण कार्यकर्ता थे।
हम्म।
लेकिन जितने स्नेह और मैं विद्या मैं विद्यार्थी परिषद, हाँ मैं विद्यार्थी परिषद का काम देखता था, लेकिन उस आंदोलन में हम लोग गए हुए थे।
तब आप विद्यार्थी परिषद के संघ प्रचारक थे, संगठन मंत्री। जी।
तो पहली मुलाकात उनसे वहाँ हुई थी, लेकिन उसके बाद फिर अलग अलग समय उनसे भेंट और चर्चाएं, क्योंकि एक इतना सहज और सरल व्यक्तित्व था उनका कि छोटे को भी वो स्नेह करते थे और उनके पास चले जाएं तो वो एक एक तरह से मोहक उनका बिल्कुल मुद्रा रहती थी।
हम्म।
लेकिन फिर हम ज़्यादा संपर्क में आए युवा मोर्चे का जब मैं प्रदेश का अध्यक्ष बना, और प्रदेश के अध्यक्ष के नाते जब हमने बड़े बड़े आंदोलन शुरू किए, तो उसके बाद फिर कई बार उनके अभ्यास वर्ग युवा मोर्चे के जो होते थे उसमें वक्ता के रूप में आए, तो लेने जाना, छोड़ने जाना, बातचीत करना, सुनना, उनके सामने बोलने के मौके भी मिलना, ये हमको शुरू हुए।
जी।
लेकिन जब वो चुनाव लड़े विदिशा से, उस समय फिर बहुत घनिष्ठ संबंध आए, क्योंकि उस चुनाव में हमने बहुत, अटल जी तो बहुत कम समय के लिए आए, वो चुनाव पर हम लोगों ने पूरी ताकत के साथ उनके नाम पे लड़ा था। वो तो एक दौरा करके चले गए कि अब तुम लोग जानो।
हम्म।
लेकिन उसके बाद जीतने के बाद फिर मुलाकात हुई, बाद में तो फिर मैं ही लड़ाया गया, तो वो मेरे चुनाव में भी प्रचार करने आए।
हम्म।
जब भी मिलते थे तो वो दूर से ही कहते थे आओ विदिशापति। तो मुझे चूंकि विदिशा से चुनाया गया था तो विदिशापति के रूप में ही वो संबोधित करते।
जी। लोकसभा में ही टिप्पणी करते थे, गलियारों में मिल जाते थे कहा।
हाँ, लोकसभा में भी आइए विदिशापति।
जी।
लेकिन कितनी छोटी चीज़ का वो ध्यान रखते थे। एक बार सांसद के रूप में ही कुछ ट्रेनें थी, पंजाब मेल, मुझे जहाँ तक ध्यान है गंज बासौदा में उसका स्टाफ था, बंद हो गया।
जी।
जाफ़र शरीफ साहब उस समय रेल मंत्री हुआ करते थे, तो मैंने अपने स्तर पे कोशिश की कि ट्रेन का स्टाफ मिल जाए, क्योंकि हाँ हाँ रेल मंत्री थे।
हम्म। सी के जाफ़र शरीफ नरसिम्हा राव सरकार में रेल मंत्री।
तो मैंने कोशिश की, कुछ और ट्रेन के स्टॉपेज थे कि पहले स्टॉप स्टॉप इनको मिलता, स्टॉपेज था, बंद हो गया, तो आप चालू कर दें, तो मेरी बात सुनी नहीं कि नया नया सांसद था मैं।
जी।
तो फिर जनता की तीव्र इच्छा थी कि नहीं, बड़ी सुविधा छिन गई हमसे। तो फिर मैं अटल जी के पास गया और मैंने कहा कि भाई साहब काम छोटा है लेकिन जनता के लिए बहुत बड़ा है। बोले बताओ। पार्लियामेंट में उनके कक्ष में ही मैं गया था, तो मैंने बताया कि ट्रेन का स्टाफ, बड़ा संकोच से बताया कि कहेंगे क्या इतने बड़े नेता, और मैं उनसे कह रहा हूँ कि ट्रेन रुकती थी अब नहीं रुकती, अब रुक रुक रही।
जी। हमारे गंज बसौदा में ट्रेन नहीं रुक रही।
तो मैं बड़ा संकोच से गया कि पता नहीं क्या कहेंगे कि यही काम लेके आए हो। लेकिन जैसे ही मैंने कहा, उनने फ़ोन किया जाफ़र शरीफ साहब के यहाँ, पार्लियामेंट में ही थे वो, और उनसे ये नहीं कहा कि कोई ट्रेन रुकना, उनसे ये कहा कि मैं आ रहा हूँ आपसे मिलने। और मुझे साथ लेके वो सी के जाफ़र शरीफ जी के रेल मंत्री थे, कमरे में गए और कहा कि साहब ये मेरा भी क्षेत्र है और ये तो अब सांसद है, वहाँ से ट्रेन रुकवा दो।
हम्म। हम्म।
तत्काल जाफ़र शरीफ साहब ने निर्देश दिए ट्रेन रुकने के और ट्रेन रुक गई। अब आप देखिए कि इतने बड़े लीडर एक ट्रेन के स्टाफ के लिए मेरे साथ चल के जाते हैं अपने कक्ष से रेल मंत्री के कक्ष में, और वो काम पूरा करवा के आते।
हम्म।
ऐसे कई किस्से उनके साथ।
और जब आपको मुख्यमंत्री के लिए तय किया तब भी कुछ कहा उन्होंने?
नहीं, तब तो आनंद का प्रकटीकरण ही किया, लेकिन उन्हें मतलब समय समय पे वो गाइड करते थे हमको कि ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए।
नहीं, मेरे लिए राजनीति के विद्यार्थी के तौर पर कई दर्शकों के लिए जो मौजूदा राजनेता हैं, ये बड़े ट्रेनिंग ग्राउंड हैं कि कैसे नेता नेता को, नए नेता को बिल्ड करता है।
वो हर चीज़ कहते थे कि बोलने के पहले पढ़ो, दिमाग से सोचो। फिर वो मुझे पार्लियामेंट में उनने मुझे सिखाया कि भाई क्या कर रहे हो, सवाल पूछो। जब मैं पहले पहले सांसद बन के गया, फिर सवाल के साथ साथ उन्हें राम नायक जी से मुझे मिलवाया।
जी। हम्म।
राम नायक जी मुंबई से सांसद होते थे और बहुत अच्छे पार्लियामेंटेरियन, मतलब उन जैसा संसदीय ज्ञान के जानकार बहुत कम होते थे।
मुंबई से सांसद।
तो उनसे कहा कि ज़रा नए नए सांसदों को ट्रेनिंग दो भाई, प्राइवेट मेंबर बिल कैसे लाते हैं, ध्यान आकर्षण कैसे, ध्यान आकर्षण नहीं होता था उस समय, एक शून्यकाल होता था पार्लियामेंट में, तो शून्यकाल ज़ीरो आवर, ज़ीरो आवर कैसे पूछते हैं, बाकी चीज़ें कैसे करते हैं।
जी, ज़ीरो are.
फिर वो प्रेरित करते थे बोलने के लिए कि नए सांसद आए हो, काय पे बोलोगे, बोलना चाहिए।
हम्म।
तो वो इस बात की चिंता करते थे और ऑफिस से भी कहते थे कि इनको सिखाओ।
एक और व्यक्ति का आपके व्यक्तित्व के गठन में सांगठनिक दृष्टि से रोल बताया जाता है, उनका नाम है प्रमोद महाजन। प्रमोद जी के बारे में कुछ बताएंगे?
प्रमोद जी अद्भुत वक्ता थे और वो जब युवा मोर्चे के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे तब मैं युवा मोर्चे का प्रदेश का महामंत्री था और प्रदेश के महामंत्री के नाते ही उनसे मेरा संपर्क आया था।
जी।
तो बहुत प्रैक्टिकल थे, बहुत परिश्रमी थे, बुद्धिमान थे। उनसे भी कई चीज़ें, विशेषकर बोलने के पहले तैयारी कैसी करनी चाहिए, क्या बोलना चाहिए, क्या नहीं बोलना चाहिए, और युवा मोर्चे के काम में उन्होंने मुझे काफ़ी लगा।
एक प्रसंग और है प्रमोद महाजन से जुड़ा, आप वहाँ नहीं थे तो मैं बता देता हूँ। उमा जी आपसे नाराज़ होकर जब आपको यहाँ विधायक दल का नेता चुना गया तो प्रमोद महाजन के पास ही गई थी जो भोजन कर रहे थे, और उसी मेज़ पर उन्होंने कह दिया था कि ये फैसला हो चुका है, अब इसमें कुछ नहीं होगा। गोविंदाचार्य का भी खूब जिक्र होता है, जब आप दिल्ली पहुँचे तो वो पार्टी के संगठन महासचिव थे, उनसे क्या गुर सीखे राजनीति के?
ठीक है, गोविंद जी से मेरा परिचय था विद्यार्थी परिषद के समय, मैं विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता था और गोविंद जी उस समय विद्यार्थी परिषद का काम देखते थे।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन राजनीतिक क्षेत्र में तो संगठन महामंत्री के नाते ही विद्यार्थी परिषद का परिचय मेरा ज़्यादा गहरा था।
हम्म। हम्म।
राजनीतिक व्यस्तताओं में तो संगठन महामंत्री के नाते ही उनसे गाइडेंस मिलती थी। जब आ, मैं सांसद बन के वहाँ पहुँचा तो पार्टी ने तय किया और उस, मुझे लगता है कि गोविंद जी ने मुझे सूचना दी कि भाई आपको युवा मोर्चे का राष्ट्रीय महामंत्री बनना है।
जी।
माननीय नड्डा जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी उस समय युवा मोर्चे के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने और मुझे सौभाग्य मिला उस समय उनके साथ राष्ट्रीय महामंत्री बनने का।
अच्छा। हम्म।
तो उस समय युवा मोर्चे के समय हम उनसे मार्गदर्शन लिया करते थे।
एक और नेता हैं नरेंद्र मोदी। कब हुई shivraj singh chouhan और नरेंद्र मोदी की पहली मुलाकात?
मैंने उनको दूर से देखा तब जब डॉक्टर जोशी जी की एकता यात्रा निकली। डॉक्टर जोशी जी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे और एकता यात्रा श्रीनगर के लाल चौक पे तिरंगा झंडा फहराने की।
जी, उन्नीस सौ इक्यानवे में। कन्याकुमारी से कश्मीर तक। हम्म।
मैं उस समय सांसद बना था तो मुझे जवाबदारी दी गई केसरिया वाहिनी के संयोजक की। उस यात्रा के लिए केसरिया ब्रिगेड बनी थी, वाहिनी बनी थी।
जो आगे पीछे चलती थी, व्यवस्था देखती थी।
ओवरऑल यूथ को जोड़ना इस अभियान से, ये उसका काम था। तो मुझे उसका संयोजक बनाया और मोदी जी उस यात्रा के प्रभारी थे।
हम्म। हम्म।
और तब मोदी जी आ, मैं समझता हूँ राष्ट्रीय मंत्री थे, जहाँ तक मुझे महामंत्री मंत्री थे, राष्ट्रीय मंत्री या उस समय जिस ढंग से उनने यात्रा का संयोजन किया था और एक एक चीज़ का डिटेल और एडवांस प्लानिंग करते थे, वो आश्चर्य करने लायक था, सीखने लायक था।
जी।
केसरिया वाहिनी के संयोजक के नाते मेरा उनसे फिर बहुत परिचय आया, कई बार काम के नाते भी। मुझे एक दृश्य याद है, हम सब लाल चौक जाना चाहते थे,
हम्म।
रेला था जो वहाँ श्रीनगर के लाल चौक पे जाना चाहता, लेकिन तत्कालीन सरकार ने, केंद्र सरकार ने ये व्यवस्था की कि सब नहीं जाएंगे और डॉक्टर जोशी कुछ साथियों के साथ जाके वहाँ तिरंगा झंडा फहराएंगे, वो आपके ध्यान में।
जी।
हम लोग बहुत बेचैन थे कि इतनी मेहनत हुई है और तिरंगा झंडा नहीं फहरा पाया तो मतलब क्या है। कुछ लोग उद्वेलित भी थे, परेशान भी थे, लेकिन मोदी जी का हृदय कितना कोमल है इसका एक उदाहरण मैं आपको सुनाता
बताइए।
हूँ। मोदी जी के साथ दिन और रात जो उस टीम में लोग लगे थे यात्रा के संयोजन की, कई दिनों से दिन और रात उनके साथ चलते थे, काम करते थे। उन सब की भी इच्छा थी कि लाल चौक पे तिरंगा झंडा फहराया जाए, लेकिन नहीं फहरा पाए। तो मोदी जी जब लौट के आए यात्रा के समाप्ति के बाद जम्मू में एक सभा हुई। सभा में मोदी जी बोले और बोलते बोलते उन्होंने ये कहा कि मेरे साथ इतने दिन तक मेरे कार्यकर्ताओं ने काम किया, ये सब तिरंगा झंडा फहराना चाहते थे लेकिन ये नहीं जा पाया। रात भर उस दिन ये बैठे बैठे रोते रहे सब, और ये कहते कहते मोदी जी का गला रुंध गया और आँखों आ, उनकी आंखों से आंसू बह निकले। तब मैंने देखा कि इतना कोमल हृदय भी है कि अपने कार्यकर्ताओं के लिए उनके आंखों में आंसू आए कि ये जा नहीं पाए, उस दृश्य को देख नहीं पाए इतनी मेहनत करने के बाद। तो मोदी जी के व्यक्तित्व के विविध पहलू हैं, विविध पहलू हैं। सचमुच में ऐसा लीडर मिलना बहुत ही दुर्लभ है। मुख्यमंत्री रहते हुए भी जिस ढंग से हमने चीज़ें सीखी उनसे कि काम को कैसे व्यवस्थित करना चाहिए। अब एक तड़फ बताता हूँ मैं उनकी,
बताइए।
एक दिन वो आने वाले थे रीवा।
बतौर प्रधानमंत्री?
बतौर प्रधान, अभी की बात है,
अच्छा।
हम रीवा के कार्यक्रम की तैयारी कर रहे थे, तो उनके मन में धरती माँ के साथ जो अन्याय हो रहा है, केमिकल, फर्टिलाइजर, जलवायु परिवर्तन, प्रदूषित नदियाँ, कितनी गहरी पीड़ा है पर्यावरण के लिए, उसका ये उदाहरण है। वो प्राकृतिक खेती के लिए मुख्यमंत्रियों को आग्रह करते ही रहते हैं, लगातार हम लोग उस दिशा में काम भी कर रहे हैं, लेकिन उस समय उनके मन में ये विचार आया कि ऐसी एक नाटिका बननी चाहिए कि जिसमें धरती, एक बेटी धरती बने और धरती बन के वो अपील करे कि आखिर धरती कहे पुकार के मुझे कब तक मारोगे, मैं तुम्हें अन्न देती हूँ, मैं तुम्हें जीवन देती हूँ, लेकिन केमिकल फर्टिलाइजर डाल डाल के तुमने धरती की क्या हालत कर दी है।
जी।
और इतनी शिद्दत से मुझे समझाया कि मैं आश्चर्यचकित रह गया। हमने वो बनाई नाटिका फिर, और उनके मन में जो प्रकृति के लिए, धरती के लिए, पर्यावरण के लिए, मानवता के लिए जो तड़फ और प्रेम है, वो उससे परिलक्षित होती है।
हम्म।
ऐसे एक नहीं कई प्रसंग है।
मेरा सेकंड लास्ट सवाल, आपने किसानों का जिक्र किया, कुछ साथियों ने कहा कि ये ज़रूर पूछिएगा, किसान पुत्र खुद को किसानों का हितैषी बताने वाले, और आज जब हम ये इंटरव्यू रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आप और राजनाथ सिंह जी राजगढ़ में सभा भी करके आए जो कि कृषि और इन सब पर थी। मंदसौर में फायरिंग हुई थी, आप मुख्यमंत्री थे, जांच कमेटी बैठी गई, आज तक जनता के सामने रिपोर्ट नहीं आई, दोषी कौन है, कार्रवाई क्या हुई?
दुर्भाग्यपूर्ण थी, तत्काल कार्रवाई हुई थी, कार्रवाइयाँ हुई, ऐसा कि नहीं, ऐसा नहीं कि कोई कार्रवाई ही नहीं हुई, कार्रवाई हुई लोगों के खिलाफ, सस्पेंड हुए, विभागीय जांचें हुई, कार्रवाई हुई।
जी।
देखिए कई बार परिस्थितियाँ, आप ये ये कैसे कह सकते हो कि किसी ने सीधे ही गोली मार दी। मैं उस घटना के उसमें बहुत मैं, मैं, मेरे मेरे जीवन की सबसे दुर्भाग्यपूर्ण घटना वो मानता हूँ मैं, मेरे पूरे राजनीतिक जीवन की, और उसको देख के आज भी मन व्यथित हो जाता है।
कमेटी की रिपोर्ट अभी तक पब्लिक नहीं हुई।
और आपने उस समय भी देखा होगा, मैं उसी समय गया था, हर परिवार में गया था, हर घर में गया था और अपनी वेदना और व्यथा प्रकट की थी। ये हम ही लोग थे जिनने तय किया कि जो परिवार है पीड़ित उनको एक करोड़ रुपए की राशि इसलिए देंगे कि कम से कम परिवार की ज़िंदगी की गाड़ी ना रुके। तो व्यापक हमने काम करने का प्रयास किया था। अच्छा, आप देखिए कि उस घटना, दुर्भाग्यपूर्ण घटना के बाद भी मंदसौर लोकसभा क्षेत्र की आठ में से सात सीटें हम जीते थे, केवल एक तीन सौ वोट से हम लोग हारे थे। तो कहीं ना कहीं जनता ने उस घटना के बाद भी जो हमने कार्रवाइयाँ की उसको ठीक माना होगा, ऐसा तो नहीं कि बिल्कुल नहीं माना।
क्या लगता है शिवराज जी, 2018 में आप जो हारे उसकी वजह क्या रही? कई लोग कहते हैं कि शिवराज जी ने जो माई का लाल वाला बयान दिया था उसने दिशा बदल दी।
देखिए, चीज़ें अलग थी। सबसे बड़ा कारण था, पहली बार कांग्रेस ने किसानों के कर्ज माफ़ी का वादा किया था और वो मैंने बताया गिन के कहा था दस दिन में नहीं हुआ तो ग्यारहवें दिन मुख्यमंत्री बदल देंगे। कई लोगों को लगा मन में कि कर्ज माफ़ हो जाएगा, झूठ उनका बाद में फिर पकड़ा गया कि अब इसका नहीं होगा, अब इसका नहीं होगा, अब इसका नहीं होगा। लेकिन वो एक बड़ा कारण था जिसने हर विधानसभा में वोटों के रूप में भारतीय जनता पार्टी का नुकसान किया था।
एससी एक्ट पर प्रदर्शन और उसके बाद काउंटर पोलराइजेशन
दूसरा दूसरा मैं बता रहा हूँ, दूसरा कारण बना उस समय कि हमारा कोई दोष नहीं था, एससी एक्ट पे प्रदर्शन हुए, प्रदर्शन आपस में क्लैश में बदल गए, उसके कारण फिर जो झगड़ा हुआ, उस झगड़े के कारण भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हुआ।
हिंसक हुए। हम्म।
वो मैं मानता हूं कि हम दिल फिर जीत नहीं पाए हमारे भाई बहनों का, उसके उसके कारण उस उसके कारण भी नुकसान हुआ, क्योंकि प्रशासनिक रूप से में कई बार आप सोचते हैं कि कितनी सख्ती की जाए, प्रारंभ में नहीं की जाए, आप अंदाज भी नहीं लगा सकते कि ये कहाँ तक जाएगा, तो मैं उसकी गहराई में नहीं जा रहा।
और प्रशासनिक रूप से भी विफलता थी, अगर लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ रहा है तो।
लेकिन एक कारण मैं मानता हूँ कि वो भी बना। ऐसे कुछ कारण मिल के इकट्ठे हो जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आप देखिए कि वोट हमें बावजूद, लेकिन एक कारण मैं और बताता हूँ आप, जो बड़ा कारण था, इन दो से भी बड़ा कारण था, हमारा जो विरोधी वोट था वो एक साथ कांग्रेस की तरफ चला गया।
जी, कंसोलिडेट हो गया,
बीएसपी को मिलते थे, सपा को मिलते थे, अलग-अलग वोट मिलते थे, अलग-अलग छोटे-छोटे दलों को कोई किसी पैकेट में ले जाता था, कोई किसी पैकेट में ले जाता था, लेकिन वो वोट उन पैकेट्स में नहीं, उन दलों को नहीं गए, और वो जो भाजपा विरोधी वोट था वो सीधे कांग्रेस की तरफ एक तरह से उसका ध्रुवीकरण हो गया।
उन पॉकेट्स में नहीं मिला। जी,
उसके कारण भी कांग्रेस का वोट हमारा घटा नहीं, उनका बढ़ गया। तो ऐसे कुछ कारण होते हैं कई बार परिस्थिति बस।
2023 को लेके क्या आपका आकलन है, क्या संभावनाएं लग रही हैं
मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूं कि हम लोग भारी बहुमत से सरकार बनाने में सफल होंगे।
और उस सरकार का नेतृत्व कौन करेगा?
भारतीय जनता पार्टी
shivraj singh chouhan होंगे वो कार्यकर्ता?
भारतीय जनता पार्टी तय करती है।
मैं कई दफ़ा सोचता हूँ और कई वरिष्ठ नेताओं से अलग-अलग पार्टियों की ये पूछता भी हूँ कि जब पहली दफ़ा पर्चा भरा होगा, जैसे आपने 1990 में बुधनी से भरा होगा कि साहब विधायक बनेंगे, आज इतना अंतराल बीत गया है, तैंतीस बरस हो गए हैं। जब पलट कर पीछे देखते हैं तो नेता shivraj singh chouhan की इच्छाओं को, महत्वाकांक्षाओं को आप कैसे आंकते हैं? क्या सोचा था, क्या हासिल किया विधायक, सांसद, मुख्यमंत्री के तौर पर, और अब क्या हसरत है?
देखिए, इन पिछले 18-19 सालों में मध्य प्रदेश पूरी तरह बदल गया। हम तो बीमारू राज्य थे।
जी।
मध्य प्रदेश की पहचान बीमारू राज्य के रूप में होती थी। मध्य प्रदेश का बजट कुल इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए का था, मैंने पहले बताया। मध्य प्रदेश की पर कैपिटा इनकम थी तेरह हज़ार रुपया, अब बढ़ के हो गई है एक लाख चालीस हज़ार रुपया। मध्य प्रदेश की जीएसडीपी का साइज था इकहत्तर हज़ार करोड़, अब हम पार कर रहे हैं पंद्रह लाख करोड़। देश की जीएसडीपी में मध्य प्रदेश का योगदान हुआ करता था अभी पिछले कुछ वर्षों पहले तक 3.6 परसेंट, अब बढ़ के हो गया 4.8 परसेंट। सिंचाई का रकबा कुल मध्य प्रदेश में था साढ़े सात लाख हेक्टर। ये केवल कांग्रेस के समय का नहीं था, राजा नवाब अंग्रेज सब मिला के हमने बढ़ा के पहुंचा दिया 45 लाख हेक्टर और अब पैंसठ लाख हेक्टर तक बढ़ा के उसको ले जा रहे हैं। अन्न का उत्पादन मध्य प्रदेश में कुल मिला के होता था लगभग एक करोड़ मीट्रिक टन, अब बढ़ के हो गया सात करोड़ मीट्रिक टन। विविधीकरण की दृष्टि से अब देखें, रोड्स की दृष्टि से देखें तो मध्य प्रदेश में चार लाख किलोमीटर शानदार सड़कें, पहले गड्ढों में सड़क था कि सड़क में गड्ढा था यही पता नहीं चलता था। खेतों में लोग चलते थे, खेतों में गाड़ियां दौड़ाते थे, सड़क पर नहीं चलती थी। हमने चार लाख किलोमीटर शानदार सड़कें बना के मध्य प्रदेश को दिए। हम बना रहे हैं नर्मदा एक्सप्रेस वे, हम बना रहे हैं विंध्य एक्सप्रेस वे, हम बना रहे हैं बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे, हम बना रहे हैं मध्य एक्सप्रेस वे, हम मेट्रो ट्रेन रेल इंदौर और भोपाल में लाने की तैयारी कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में बिजली का उत्पादन अगर आप देखें तो कुल था उनतीस सौ मेगावाट, आज बिजली का उत्पादन है अट्ठाईस हज़ार मेगावाट। पहले बिजली आती थी तो खबर बनती थी, अब बिजली जाती है तो खबर बनती है। और बिजली में भी हम केवल थर्मल पावर की बात नहीं कर रहे, ग्रीन एनर्जी के कॉन्सेप्ट को मध्य प्रदेश की धरती पर हमने साकार करने का काम किया है। मध्य प्रदेश वो राज्य है कि ओमकारेश्वर बांध में हम पानी की सतह पर सोलर पैनल बना बिछा के भी बिजली बना रहे हैं ताकि पानी भी बचे और ज़मीन भी बचे। ग्रीन एनर्जी की तरफ हम तेज़ी से मध्य प्रदेश में बढ़ रहे हैं। अगर ओवरऑल आप देखेंगे किसी भी दृष्टि से, किसानों के कल्याण की दृष्टि से देखेंगे, सोलह परसेंट ब्याज पर कर्जा मिलता था, आज जीरो परसेंट ब्याज पर कर्जा मिलता है।
हम्म। हम्म।
आप अगर खेती की दृष्टि से देखेंगे तो उत्पादन बढ़ाना, लागत घटाना, आपदा में किसान की मदद करना और मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर खरीदने की ठीक व्यवस्था करने से लेके बच्चों की पढ़ाई और महिलाओं की दृष्टि से तो हम लोगों ने काफ़ी विस्तार से चर्चा की है, लेकिन मध्य प्रदेश ऐसा राज्य है इसने मेधावी विद्यार्थी प्रोत्साहन जैसी योजना बनाई है और ये तय कर, कर दिया है कि टैलेंट अगर मध्य प्रदेश में होगा तो बच्चे बिना पैसे के अभाव में बिना पढ़े लिखे नहीं रहेंगे।
हम्म। जी। बिल्कुल।
उनकी मेडिकल इंजीनियरिंग की फीस भी अगर भराती है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार भरवाती है। मध्य प्रदेश में कुल मेडिकल कॉलेज हुआ करते थे कभी पाँच, छठवां मेडिकल कॉलेज मैंने मुख्यमंत्री बनने के बाद सागर में खोला था। आज 25 मेडिकल कॉलेज मध्य प्रदेश में होने जा रहे हैं। यूनिवर्सिटीज़ का सवाल हो, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ का सवाल हो, इन्वेस्टमेंट का सवाल हो, शिक्षा के क्षेत्र में आईआईएम जैसी संस्थाएं तो है ही, लेकिन आपके सिम्बायोसिस, नरसिंह मुंजी जैसी संस्थाएं अनेकों आ रही है। टीसीएस, इन्फोसिस जैसी आईटी कंपनियों की प्रेजेंस आज व्यापक पैमाने पर मध्य प्रदेश में है। टेक्सटाइल का हब बन रहा है, फार्मा हब हम बन चुके हैं मध्य प्रदेश, ऑटोमोबाइल सेक्टर का हब बन रहा है, हम रेडीमेड गारमेंट के सेक्टर में तेज़ी से काम कर रहे हैं। तो ओवरऑल अगर मध्य प्रदेश देखेंगे तो पहले से बहुत बदल गया है, हम तेज़ी से आगे बढ़े हैं। स्वच्छता, स्वच्छता जैसे मामलों में इंदौर का डंका बज रहा है, भोपाल का डंका बज रहा है।
संतुष्ट हैं आप?
जन भागीदारी की दृष्टि से अगर देखें तो मध्य प्रदेश ऐसा राज्य है कि ग्राम गौरव दिवस और नगर गौरव दिवस मना के विकास से जनता को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। हमने काफ़ी बेहतर काम किया, बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन और बेहतर की संभावनाएं तो है ही।
आपने बहुत संभावना, आपने एक लंबी सूची गिनाई, बस इसमें से मैं एक ही पूछ लेता हूँ, समय का अभाव है। आपने कहा सिंचित ज़मीन, आपके विरोधियों ने भी माना कि shivraj singh chouhan की उपलब्धियों में ये तो है कि सिंचित ज़मीन का रकबा खूब बढ़ा। आपने बांध गिनाए तो उन्होंने एक बांध भी गिना दिया। धार जिला कारम डैम, कहा गया कि टेंडर में घोटाला हुआ, दरार आई, 21 गांव पूरी तरह से डूब गए।
घोटाला कहीं नहीं, ना कोई गांव डूबा, दरार आई, दरार आई इसलिए हमने सुरक्षा की दृष्टि से बांध को खाली किया, लेकिन ये कोई घोटाला नहीं।
जी,
अब हमारे यहाँ हाँ, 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 कमेटी बनाई, कमेटी ने जांच की, उसको जो कॉन्ट्रैक्टर उसको ब्लैक लिस्ट किया, उससे उसी से नहीं नहीं टेंडरिंग में गड़बड़ नहीं, केवल पानी रिस रहा था उसमें से और सावधानी पूरी रखनी पड़ती कि रिश्ते रिश्ते कहीं बड़ा रिसाव हो गया तो लोग डूबने, कोई गांव डूबा नहीं है, सुरक्षित हमने उस पानी को।
आपने 4 सदस्यों की एक कमेटी बनाई तुलसीराम सिलावट ने, टेंडरिंग में गड़बड़ थी। जी। हम्म। कमलनाथ सरकार में Narottam मिश्र के सचिवों की गिरफ्तारी हुई थी इसी जो ई टेंडर घोटाला है जिसमें ये कोरम डैम प्रोजेक्ट में।
अब ऐसे तो कई, ऐसे तो उनने कई काम किए थे जो जिससे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता को परेशान किया जा सके।
आप सुन रहे थे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan को। उन्होंने अपनी राजनीतिक यात्रा के बारे में बताया और सबसे ज़्यादा उत्साह में तब नजर आए जब उन्होंने अपने घर के पहले आंदोलन के बारे में बताया, जब चचा ने लठ लेके दौड़ा दिया।
उन्होंने भोपाल की उस रैली का भी जिक्र किया जिसमें एक लाख से ज्यादा गिरफ्तारियां हुई। उस ट्रेन यात्रा का भी प्रसंग आया जब उन्हें मुख्यमंत्री बनने के लिए रवाना किया गया। पार्टी के भीतर के अपने विरोधियों के ऊपर उन्होंने एक बार फिर से चिर परिचित शैली में संयम बरता। हालांकि अंदर खाने लोग कहते हैं, जो उन्होंने खुद भी स्वीकारा कि हाँ भाई, मैं अपने सहयोगी मंत्रियों को बताता रहता हूँ जहाँ कहीं ज़रूरत होती है। इसके अलावा shivraj singh chouhan ने कांग्रेस के जो उन पर प्रहार हैं और अपनी सरकार की, सरकारों की बहुवचन में कई कार्यकालों की उपलब्धियां विस्तार से बताईं। अब गेंद आपके पाले में है। जो भी नेता हैं आपसे जनादेश हासिल करते हैं और तब शक्ति के केंद्र में विराजमान होते हैं, आपके नाम, आपके प्रति प्रतिबद्धता की शपथ लेकर। जनादेश का समय आ रहा है मध्य प्रदेश में। आप मुख्यमंत्री के इन वचनों को कैसे देखते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Jamghat में सत्ता के दावेदारों और सत्ताधीशों से सवालों का सिलसिला चलता रहेगा। मुख्यमंत्री जी, आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।